मैं जेलम जिसने अपनी बदलती धारा के साथ दीखा है भारत का बदलता इतिहास इतिहास जो कुछ बच गया, कुछ मिट गया, मेरी रेत पर लिखे नामों की तरह पर उस युद्ध की यादें कभी नहीं मिट सकती, जो लड़ा गया मेरे तट पर और निशान छोड़ गया संसार के सीने पर वो युद्ध जिसमें संसार के सबसे क्रूर और शक्ति शाली विजेता मैसेडोनिया के सिकंदर का विजेर रत रोका गया उसका भारत पर कबजा करने का सपना अधूरा छूटा और सिकंदर नाम के उस तूफान को रोका कुछ लोग उसे पूरू कहते हैं, कुछ पुर्शोतम पर सिकंदर जिसे महान पोरस कहते हुए उसके सामने चुका उसे युद्ध की सुनी अंसुनी, जानी अंजानी कहानी है ये पर पोरस और सिकंदर की कहानी सिर्फ उस युद्ध से ही नहीं उनके जन्म से भी चुड़ी है इन दोनों महान योधाओं का जन्म शायद इक दूसरे के लिए ही हुआ था और उनके जन्म की कहानी उस दिन शुरू हुई जब एक और विदेशी बुरे इरादों के साथ मेरे तट पर आ रहा था देखिये हुजूर आपके ख्वाबों की ताबीर भारत अगर आज कयामत होती और हम खुदा होते ही तो पाख खुदा तुझे जन्नत बक्ष देते आधीन जन्नत तुमा जीते जी बनाऊंगा हाजूर आप ही की तरह फारत से और सौदागर लेकर आऊंगा इस सोने के चड़िया में इतने बड़े खुआप के लिए तुम्हारी आख के कुछ छोटी नहीं हादी लेकर विए जली के बड़े ऑख लेकर बड़े दो अमें हादी प्लेवे याज़े वे・ाई-प्लेवे याज़े वे-प्लेवे लेए ... कुछूर, इसने तो हमको रास्ता दिखाया था रास्ता दिकाथी, दिकाथी अमारी रास्ते में आगए यह सोने की चिडिया मेरा क्वाब है और उन आखों को खुलने की इजाज़त नहीं जो मेरे क्वाब के रास्ते में आ जाए प्चली जो में ही उपनार नहीं कि खुल nights मेरे सोने की चिडिया तरायस आरा है कुल कुल कर दो कर दो आरा है झाल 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 आपके सम्मान के साथ खेल पैठे इन्हें उत्तर भी खेल से यह दिया जाएगा जेश्ट आपने जो किया वो उचित नहीं था इसका परिणाम भयंकर भी हो सकता है परिणाम की मुझे चिंता नहीं आरंभ में ही आनन्द आ गया अब ये खेल केवल खेल नहीं रहा भाई अंभीराज जीवे तक पर नहीं लोटना चाहिए यह लोग एक दूसरे परवार कर रहे हैं वह कारोवार नहीं हो सकता दुश्मनी के तंदूर में सिखी कारोवार की रोटी बड़ी मीठी होती है मोशिस कहां हो रहा है ये खेल कि रहा हैज। कि रहा है दुश्मनी के लिदए भेपा में सिखी कि रहा है ये रहा है कि रहा है कि रहा है आप एल. तोरो वासियों, वार्शी छेलम संबेलन में आप सब का स्वाज़त करता हूँ वार्शी छेलम के वैपार का मार इस पतियोगिता से ये निश्चित होगा के सुख समरुथी और बन किसका होगा ये प्रतियोगिता इतनी सवल नहीं है इस यंक्र के पानी में गिरने पर आरम हुई नोगाओं की ये प्रतियोगिता जेलम की धारा के साथ उस ध्वज तक जाएगी जो उस द्वीब पर रखा है और उस पर प्रतियोगि को अपना अधिकार करना होगा ध्वज के उस अधिकारी को मुख्यधारा पर घड़ी उस नौका तक पहुँचना होगा उस नौका के सबसे उपरी तल पर जो विजई ध्वज लहराएगा वही विजएता कहलाएगा वो आज के प्रतियोगी ता के प्रतियोगी पोरो नरेश, बमनी और तक्शिला नरेश, अंभी राज का यहाँ इस महत्सा में स्वागत जलता हो और हमात्यप शिवदंश्री और यूरागी अनुसुया को यह प्रतियोगी ता का शुमाराव करें चेश्ट ने आपके साथ जो भी वैवार किया उसके लिए मैं शमा मांगती हूँ अपमान और रश्वतामा की राश ये एक होती है राज कुमारी दोनों के गाव रिष्ते हैं, बहते हैं, मगर पढ़ते नहीं अपमाराव अपमाराव जयतू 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 दो रख रहunn से तो अपन दे अर। है aunt अजो आ जता! अजो लड़ जता! अब न हुआ हो एक तो एक तो एक तो बच्राफ! करो एक तो! श्याएग! कर दो! कर दो! कर दो! कर तो शॉए छटए कर दॉए, वारााे कर दॉए भारे करत G theory on करेंस्टे प्सरड़ी है वफ खरोले टो अकोटूने दो में लिए मिएज़ को जये लिए बीघका खुटूने जब यिए खुटूने लिए बादा दुटूने जब जब करेंज को लिए। पऐसे अचसे अप्रिया अप्रें चार लग से लग जयको! अप्रोंस अचसे जप्रिफंधन रधुने नंचसे अचसे अचसे लागंगर! अचसे कर ले अचसे लूमने लेगो! अञगिजू एग! एँ, बस्टर आपनों! एँ, बस्टर आते हो, एफ ऑना! एँ! नीज! त्र कर्यात्र कि थे लुण के लुण सुष्छे लुण युणवधं़ के लुणवधं़ युणवधं़ युण युण हाँ!! वराँ जटूूूूूूूूूूूूूूूूूूूुूॉ कि आपने खेल को खेल ही रहने दिया, युद्ध नहीं बनाया। खेल था। इसलिए तो अंबिराज जीविद बच गए। युद्ध होता, तो कदाचे तक्षशीला को नया राजा ठूड़ना पड़ता। आपके जीविद बचने का एक बड़ा कारण, मेरा रुका हुआ प्रहार नहीं। वो पुकार थी जिसमें मेरे प्रहार से अधिक बल था। तरिया जिसमे जिसमें टूड़ना थार जाएब एक मेरा का तरियाध थापमना ए्माहार हुआ तरहार किर दो प्रहार मेरे शर्विद आहरादे। तरिया जिसम्रावर्ण। झाल झाल सर्गो रस्टमार परो फरो परोजसे परो वासियो ol बरोजसी ऑड उ्ग पर्सि जेलम के व्यापार पर हमारा नियंत्रन हुआ अपने घर, अंडार और मन के आकार को और पढ़ा लो क्योंकि ये संपन्नता और बढ़ने वाली है कि एक तब आप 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 बढ़ने से निकटता कि कोई आवे शक्ता नहीं अनुसर दो आप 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 जिश्ट उसके पश्चात उस विदेशी वैपारी का प्रस्ताफ थुक रहा है हम पर विश्वास किया जिनके विश्वास में भी विश्क अवास हो उनके समीप नहीं रहते अनुसुया साप काटे या सूंगे खातक दोनों ही होते हैं रुख जाओ रुच। रुच। बोली प्रारंब के जाए श्रिफ दच्छी जी महराज चीन से आने वाली रेशम के बदले नीलम के वैपार के लिए पौरो राज्य को सरवादिक कर एक लाख स्वरन मुद्रा देने के लिए तैयार है हमारे चीन के वैपारी चांग ली बढ़ाई हो बंग देश की मलमल के बदले मिर्ची के वैपार के लिए पौरो राज्य को सरवादिक कर पांच लाख स्वरन मुद्रा देने के लिए तैयार है मिसर के वैपारी मसहार्ता बढ़ाई हो मसहार्ता लोंग लाइची और दालचिनी के बदले तांबा और पीतल के वैपार के लिए पौरो राज्य को सरवादिक कर दस लाख स्वरन मुद्रा देने के लिए तैयार है हमारे सुडान के वापारी अनिकुन्दी बदाएगो इस वर्ष के लिए बोली समाप्त हुई पौरो राष्ट्र की जनता को बताते हुए मैं अति प्रसन हूँ के पिछले वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष हमें अधिक लाब हुआ है फाइदा अगर कम हो तो वो भी नुकसान ही होता है हुजूर बिना अनुमती सभा में हस्तक शेप करना पौरो वराष्ट्र में अपराद होता है प्रजा के बीच से आई आए आवाज या तो विद्रो की होती है या बिनती की सामने आकर दिल की बात करो मेरा इन्याक के विद्रो की याउ़ हजूर, खाकसार फारस का एक छोटा सा कारोबारी है, डराइस. गापारी हो, तरह भी राद सवा के बीच में बोलने का अफसंग कट लिया. जोखिम से डरूँगा, तो मुनाफ़ा मुआफ नहीं करेगा, हुजूर. मैं भी बोली लगाना चाहता हूँ. क्या सुनानी? इस वर्ष के लिए बोली समापत होगी है. अगले वर्षाना. जैसा हुजूर चाहें. मगर जैसा आप ने कहा, मैं भी दिल की बात रखने की ख्वाइश रखता हूँ. आपको इस सारे कारोबार का महसूल दो करोड सोने के सिक्की मिला है. मैं आपको इस सब का दस करोड देने को तयार हूँ. मैं आपको इस सारे का दसारे का दस्था रखने का दस्था दस्थाना. झाल झाल जेश्ट, मुझे इस व्यापारी की मन्शा ठीक नहीं लग रही अनुसिया, मैं इस समय व्यापार के विशे पर नहीं अपनी हार के विशे पर विचार कर रहा हूं कहिए हुजूर, इस चोटे से कारोबारी की ये पेशकष मन्जूर है? चोटा सा व्यापारी फिर भी पाच गुना अधिक धन देने को प्रस्तुत हो क्या लाब है दुने गुस्ता की मौाफ हो हुजूर मगर फाइदा कारोबारी की बेगम होती है और बेगम बर्दे में ही अच्छी लगती है आप अपना खजाना पांच गुना करें और मुझे मेरे दो निवाले कमाने दें आपका क्या कहना है? तक्सीला नरेश यहां पार वराष्ट्र के लाव पर विजार भी मर्श हो रहा है तक्षला से मंत्रा ना क्यों क्योंकि छेलम की धारा तक्षशीला से भी होकर निकलती है इसलिए तक्षशीला की विचार धारा हमें ग्यात होनी चाहिए कहिए अंबिराज प्रहतियों किता में जीत आपकी होई है नेरने का अधिकार भी आपका हो आप अपने विचार ना रखना चाहे ठीक पर उन्तु ये सवाल केवल आप से नहीं तक्षशीला से है और आपका मुख बता रहा है कि आप अपने भाई के बातों से सहमत नहीं है राजकुमारी अनुसुया प्रश्न मेरी सहमतिका नहीं है राजा की मतिका है पौरवनरेश जो दस मूली की वस्तू के पचास दे दे या तो मूर्ख होता है या फिर धूर्द और मूर्ख और धूर्द दोनों का ही साथ विनाशकारी होता है जिसका प्रस्ताविया विश्वसिया हो उस वयम विश्वास का पात्री नहीं होता तक्षिला कमारी आपको ब्रहमित करिये महराज तक्ति तक्षिला के विश्वान मूर्ख फार्ण के व्यापारी द्रायस कोई मूर्ख ही होगा जो तुम्हारा प्रस्ताव ठुकराएगा और कोई महा मूर्ख होगा जो राजकुमारी अनुसुया की बात का मर्म न समचे हमारे यहां व्यापार का आधार सिक्को की खनक नहीं विश्वास की चमक है हम धन के लिए व्यापार नहीं करते वो हमारे यहां प्रचूर मात्रा में है हम व्यापार संबंध बनाते हैं संस्कृति के आदान प्रदान के लिए पहले विश्वास अर्जित करो, व्यापार पर फिर कभी चर्चा होगी प्रंतु महराज इससे हमें हानी होगी कलगलानी हो उससे अच्छाए कि आज थोड़ी हानी सह ले जाये शिर्दच्री शबास हमाप्त यह मीठा शहद है यह मीठा शहद है कि शत्रु को भी हम मिधास के साथ विदा करते हैं और मैं भी प्रतिक्षा कर रही हूं कि कब हमारे बीच की ये शत्रुता हमसे विदा हो हमारी बीच की ये शत्रुता देश के लिए शुब नहीं है भारत के लिए शुब है जिस तरह से पात्रे से छलका हुआ शहर्ट चीटियों को आमंत्रित करता है चीक वैसे ही मुझे ऐसा आभास होता है जैसे तक्षशीला और पौरव राज्यों का बैर हमारे भारत पर विदेशियों को आकरमन करने के लिए आकरशित करेगा झाल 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 क्या इस श्यत्रुता का कोई हल नहीं है? कुछ वरिक्ष ऐसे होते हैं, जिने कितना भी काड़तो, उनकी जड़े जाती नहीं. उन्हें नष्ट करने का एक ही मार्ग है. उसके समीप, एक और वरिक्ष बो दिया चाहे. और मैं समझ रहा हूं, तुम मेरी बेहन के मन में कौन सा बीच बोना चाहते हो? तुम पुरू अंशों की सोच में ही शड़े अंत्री छुपा होता है. तुमने मेरे प्रांड बचाए, इसके पीछे भी अवश्य ही तुम्हारी कोई योजना होगी. सोच. सोच समझ कर चुननी चाहिए, अंभी राज. क्योंकि सोच को सच बनने में समय नहीं लगता. आशा करते हैं, आपकी यात्रा सुखद होगी. क्योंकि यात्रा सुखद होगी यात्रा सुखद होगी यात्रा सुखद होगी. क्योंकि निकरता कि कोई अविशक्ता नहीं, अनुसुया. परन्तु उन्होंने आपके प्राण बचा है, जिष्ट. उसके पश्चात उस विदेशी वैपारी का प्रस्ताफ थुग रहा है. हम पर विश्वास किया. जिनके विश्वास में भी विश्क आवास हो. परस्ता विश्काते विश्चाते लुचाते हैं. अप्लब रग्ला इड़िस जय को अप्लब आयान अजय को अप्लाओ लेच्ट अप्लब अख्लब हुआ है, भुष जी रहा है. हुआ हुआ टोरी हुआ के तया हुआ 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 है मुआ हुआ हा लोरी हुआ है कि फॉटों पिल Αफ इन अ कि अ कि तो पनां न खॉटल झेल आज तुम पौरव राष्ट्र की सीमा नहीं अपनी मौत का घाट बार कर हो गया अभी राज जानता था मैं तुम पौरव दो मुए सर्फ हो अभी राज फारस में ये कहावत है शराप हो या घम दिखना चाहिए कि ये पी क्या रहे है काम ना होया कांच पुझे नहीं बाता वो जो एक ये पल में तूट जाए पल पल बहुत कीमती होता है हुजूर एक पल में चाहो तो दोस्ती का दामन मिल जाता है और उसी पल खात में आए दुश्मन का गिरेबान छूट जाता है मौत से मिला जख्म मौके के मरहम से बरा जाता है हुजूर मौका है आपके पास जिसने मौत दी है उसे मौत दे दीजिए होच है है मौका है लाल ए nutritional है लो जो बुो घर दे जो जो जोज बुड़क अपसा हला कि करी फली कि मόल एके ले मुषया अम का भाजो बुडा़ भुड़कर Nelson जिश्ट पारी दो मैं जिश्ट जिश्ट पुट ये जिश्ट पारी पारी पजी अग्रमान! आज तुम पौरव राष्ट्र की सीमा नहीं अपनी मौत का गाट पार कर होगे अपिराज जानता था मैं तुम पौरव दो मुए सर्फ हो अपिराज जेष्ट रुक जरिये जेष्ट अमाटिया ये युद्र क्यों अभनान का खलंग चांटो के जल से नहीं शात्रू करांग से दोएज़ादार्स कर दोएज़ादार्स मिठास के साथ विदा करना चाते थे ना तो क्या ही ये सब पौरव राज लुक जाएं हम आप दि राजा किया क्या कामत्य ने माउन रह कर पालन किया अब चोटा भाई देखेगा के बड़ा भाई अपने अपमान का प्रितिकार कैसे लेता है ये युद्ध हमारे हित में नहीं है पौरव राज क्या इसका कोई हल नहीं है हल एक ही है शत्रुता का व्रिक्ष काटने के लिए मित्रता का व्रिक्ष बोना होका संबंत के बीच से कात परिया जब दो हाथ आपस में जुड़ जाए तो एक दूसरे को काट नहीं सकते हैं हमारा विवाप्रस्ता जब दूसरे को स्विकार है है फाय यह यह क्या नहीं दूसरे तंग जिस एक भारत का स्वपन तुम देख रही हुआ, उसकी नीफ, हमारा संबंध ही हो सकता है. शत्रु को स्वाह किया जाता है अनुसुया, उससे विवाह नहीं! तक्ष शिला के मान से मत खेलो! स्वाह कियो ketम धेख सर्कपश कहा हुआ! तक्ष शिला के मत खेलो करश के फिला के जीफ, उसके बने को हुआ! क्षवी बत शेख समय, उसके विए पर खेलो कर ढार एक वो ये विवाम झाल झाल मुझे ये विवा प्रस्ताव स्विकार है हमारे है सापसी युद से गौरव नहीं बढ़ता वैभव घटता है और ये मैंने उस एक भारतवर्श के वैभव के ले किया है जिसका मैंने स्वापने देखा है इस्वापन को तुमारे साथ ही समाप्त कर दूँगा च युँ युण पर अबता को भारतवं को भारतवर्श पॉरव महरानी पर प्रहार करके राचित्रू का प्रात कर रहे हैं आप शिवतच्री सौपन के लिए सत्य का नाश नहीं किया जाता नुसुया तक्ष शिला एक सत्य है और एक भारत एक भ्रह्म आज पॉरव राज ने वदू नहीं जीती तक्ष शिला ने अपनी पेटी हरी नहीं चेश्ट जीश्ट आशा है हमारे संबन्द की आच्ट अच्छ शत्रुता के इस चट्टान को पिख्ला देगे सुमंगरीरियं वदूरिमां समेत पश्यक्त सोगाध्यस्मयदत वाया धास्थम्वी परेतन पुग्नामीते सौभगत वाया। अस्तम्मया पत्याचरादस्टियतसा धर्गो अरियमा सवीतापुरंधिर्मयं द्वादुर्गार्वपत्यायतेवा पूशात वैतो नैतो भस्तविहाँ अश्विनाँ वाप्रमातां द्थेनाँ ग्राणत अच्छग्रह पत्नी यदाजो वशिनीवं धिर्थमाँ वरासी विहाप्रियम् प्रजायातेव् सम्रिध्यतावस्मिंग्रहे यही पत्याचरुई पेनापत्यातंवं संसीजस्वाथादित्री विदाथमाँ वराताः िम्स प्रॉट प्रॉट करें अड़ करें, करें झाल, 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 झाल हुआ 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 है है रात ये जागी सी मह की पुरवाई है प्रीतम की अखियों में सारी खुशिया समाई है पलकों की चादर तले सपनों को सजाया है मन से जिसे चाहा था उसे सामने पाया है होठों पर चुपी है गीत सजे है सासों में इन उजियारी रातों में चांद खिला है आखों में आखों में आखों में आखों में सातों सागर से भी गहरी ये प्रीत है तनमन की हार भी लगे जैसे जीत है दिन महके राते महकी बाते महकी है जीवन की महकी महकी अंगनाई है चलती है चांदनी कैसी ये आग है चलके हर रूम से कैसा राग है मन का ये पंची बूले हाले हाले सरगम सी नस नस में छाए है है रात ये जागे से महकी परवाई है प्रीतम की अखियों में सारी खुशिया समाई है प्रीतम की अखियों में सारी खुशिया समाई है प्रीतम की अखियों में सारी खुशियों में सारी खुशब ऑ्रीतम की ओंची तरीतम की कॉर नेवा कॉर ने वापर आरिया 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 बमनी कोरव महरानी के मुख पर रक्त कियो शिवतर्च्री कहा था ना केवल दराना मारना नहीं था इसे यह प्रतिशोत के लिए था तक्षिशीला ने अपमान के लिए पौरव राष्ट्रो के नत भेट की और मैंने तक्षिशीला के सम्मान की नत उतार दी कौने वापर आरिया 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 पमनी प्रों पमनी प्रों पर आरिया आरिया सार यूग! में तूँ दाओ! अगल ऑनकें, एक आपाई, भाईए आपाई यॉजड़ जापत अग्जड़ाद, इतर्च पाईए आपने उन केंगः मैं एक गएपाई बढचेंग, इतर्चेंग लिएग ऑंगए शी बचेंगग, ये लोग मेरे पीचेंग आओ जतरे हुआ कि जतरे हुआ humility चातरे थाम कार अ 2023 ठ्क जतरे हुआ। 5 चात़ अैशंब चीर हुआ हुआ हुआ। उतरे हुआ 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 ही पाय हुआ है बादरू नख principle ждफ 2.- टतरे हुआ हुआ कर दो दो और भाज है इन जए दो कार दो झार दो जए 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 आई गार आई कर दोदीज कर दो रहा है हна Durham हां सक और हां हां ते पा प्यूप हां हां ढाँ हां किवंड़ टू ann listeners किवंड़ लगंड़ वखर किवंड़ लुझंड़ लुझंड़ अ walk अझाय। को अँआ अक्रही है अँआ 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 कर दोस्ट पित जाए नपरनीन थारा जारा जुफ। कर दोस्टियों पुरिए अजुग करताए दोस्टियों एल युफ! झालsk रख़ एला अराओ यह झाल करता है युद नपस्टियों इस भादा हुए कर दोस्तित अरिया! अर्या! पोरव महरानी के मुख पर रख्त कि उषिवतर्च्री करें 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 कहा फाना केवल दराना मारना नहीं था इसे बरतवन्शियों किस अभी मान को मारना था जिसके चलते हम भी राज ने आपका अपमान किया क्या यह प्रतिशोद के लिए था यह विवा एक खेल था खेल नहीं उस खेल का उत्तर है जो तुम्हारे भाई ने खेला था परन्तु आरिया क्या लगाता तुम्हे जिस भाई को अपने प्राणों से अधिक जाहता हम उसका अपमान से लूंगा जाहता तो आम दिराज को वही माल डालता परन्तु वह प्रतिशोध ही क्या जो पल भर में लिया जाए प्रतिशोध तो वह होता है जिसमें शत्रुचीते जी हर पल मरे तुम्हारे भाई ने मेरे भाई का अपमान किया और मैंने उसकी पहन का तक्षशीला ने अपमान के लिए पारवराश्चों के नत भेट की और मैंने तक्षशीला के सम्मान की नत उतार दी अपमान की अब जब अपने कुछले हुए सम्मान की अर्थी लेकर अपने भाई के पास दक्षेशिला पहुचो की तो उस पर फूल चड़ाना तो दूर धूकेगा भी नहीं तुम्हारा वाम्बी राच और हां भरतवन्शियों को एक करने का सपना देखना भी छोड़ दो क्योंकि हमारी शत्रोता की व्रिक्षित ने घने हैं कि उसके छाया में एकता का पाधा पनप नहीं सकता चलिए शिवदाच्री जिस एक भारत का सपन तुम देख रही हो उसकी नीव हमारा संबंध ही हो सकता है तुम्हारे भाई ने मेरे भाई का अपमान किया और मैंने उसकी पहन का अब जब अपने कुछले होए सम्मान की अर्थी लेकर अपने भाई के पास तक्षशिला पहुचो की तो उस पर फूल चड़ाना तो दूर धूके कभी नहीं तुम्हारा वांबी राच्च हुआ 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 कर दो कर दो अब क्या करेंगे दुश्मान से हाथ मिलाने का सही वक्त तब होता है जब वक्त उसे गुटनों पे ले आए हमारा वक्त आ गया मुश्यस कर दो कर दो हुआ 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 है जेल अमा, सोचा था इस विवासे, शत्रुता मिट जाएगी लेकिन, लेकिन ये विवास, ये विवास एक नई शत्रुता को जन्देगी, ये मैंने कभी नहीं सूचा था, कभी नहीं, क्या करूँ मा, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, मुझे मार दिखाओ मा, मुझे मार दिखाओ, आप कर अबसे लिए भेशा जिए आपा हो मुझे कभी कभी आगे बढ़ने का रास्ता पीछे से सामने आता है शेजादी हुजूर मुसीबत में वही सिक का इलाज में आता है जिसे हम खोटा समझ के फेंक दें जो हुआ अच्छा नहीं हुआ अगर आप जाए तो आपका इंतिकाम लिया जाएगा मैं सिर्फ एक कारोबारी नहीं हूँ फारस में बहुत अच्छी पोहुचे मेरी आएए मेरे साथ मैं फारस से फाज बुलाओंगा जो तक्षी शिला के साथ मिलकर पोहरो राज को मिस्ते नाबूत कर देगा जो आएए मेरी जो आएए जाएए से चाहरोड journée ठीक है, हम तुम्हारे साथ चलने को तयार है हमारा जहाज इस तरफ है जानती हूँ एक व्यपारी और नारी में एक समानता होती है एक व्यपारी को पूरा लाप चाहिए और एक नारी को पूरा प्रतिशोट भाई का प्रेम खून सीचता है और भाई का अप्मान का प्रतिशोध खून लेता है तक्षिला के दिल से खून पाएगा हमारा प्रतिशोध पूर्न हुआ शिवदर श्री नहीं भाई प्रतिशोध अपूरा होगा अनिसो याद तक्षिला जाएगी और अंभी राज शाक्रमन करेगा अंभी राज को तूर में मिलाएगे और फिर तक्षिला को अपले राच्चे में शेज़ादी हजूर आप आगे जाएगे मैं यहीं आपका इंतजार करता हूँ साथ देने में सज्य हो तो साथ चलने में संकोच कैसा व्यापारी अब संकोच मत करना भाई अब हम सुने स्जित करेंगी कि तक्षिला में अब भौर राष्ट का सिक्का चले और हुआ हुआ हां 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 झाल झाल मेरे पास दो मार्क थे और मैंने एक चुना है तब आपके पास दो मार्क है जिसमें से आपको एक चुना है या तो आप मुझे यहीं इसी पौरव राष्ट्र में रहने की अनुमती दें या फिर अपने ही हाथों मेरा वत करते हैं अश्चरे अपमानित खोटा सिक्का वापस लाटाया हाँ लोटी हो पर खोटा सिक्का बन कर दें सत्य का दर्पन लेकर कहा था न मैंने की हमारा आपसी बैर विदेशियों को अमंत्रित करेगा वही हुआ इस व्यपारी डरायस ने मुझे ये प्रस्ता दिया कि मैं फारस से सहायता मांगों और तक्षिशिला की सेना से मिलकर पौरव राष्ट्र पर आक्रमन करों आप ही ने कहा था ना कि शत्तूता की व्रिक्ष की घनी छाया में एक तक पौधा नहीं पनपता पर फूट की दरार में लगी तीमक भी हर व्रिक्ष को खा जाती है हमारे आपसी बैर ने मेरे सामने ये मार रखा और मैं वही मार्क चुनूँगी जो मेरी आशा मुझे बता रही है मेरे रहते कोई भी विदेशी मेरे भारत वर्ष पर कुद्रिष्टी डाले ये में कभी नहीं सहन करूँगी हमारे बैर के इस हवन में मैं किसी भी विदेशी को घी नहीं डालने तूँगी आप चाहे मुझे अपनी पत्नी स्विकार करे या ना करे लेकिन मैं अनसुया यहीं इसी पौरव राज्य में ही रहूंगी जो हम सुन रहे हैं क्या वो सच है डरायस नहीं हुजूर मैं तो सिर्फ एक कारोबारी हूँ कारोबार करने के लिए यहां आया तक्ष शिला की शेहजादी जूट बोल रही है हाँ भाई जो वैपार से आया वो वार नहीं करता हनसुया प्रतिशोद चाहती है यह चाहती है कि हम इसकी बातों में आकर इस विदेशी की हत्या कर दें ताके हमारी विदेशियों से संबंद बिगड़ जाएं यदि संबंद बिगाड़ने होते ना तो मैं पौरव राष्ट उसे विवाह का संबंद नहीं बनाते शिवतत्री जु हाँ कर दो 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 अार्म है है आपने जो किया, वो एक शडियंत्र था, पौरवनरेश, परन्तु मैंने जो किया था, वो एक पवित्र प्रयास था प्रयास अपनी देश को सुरक्षित रख लेका, मेरे पास दो मार्ग थे और मैंने एक चुना, अब आपके पास दो मार्ग हैं, जिसमें से आपको एक चुनना है, या तो आप मुझे यहीं, इसी पौरव राष्ट्र में रहने की अनुमती दें, या फिर, अपने ही हाथों, मेरा वत करते हैं, क्योंकि मैं यहां से नहीं जाने वाली, भाई, यह इसका कोई शड्यांत्र है, माटा यह से, नहीं शिर्दर्श्री, यह आशुर्थ है, इसे यह रहने दीजिए, ठीक है, यह यहां रहना चाहती है, तो सेना पती रिपुदमन, ले जाओ इसे यहां से, और इसे पताओ, के पौरव राश्ट्र में, तक्शिला के लोगों को वास्तवेक स्थान क्या है, पालिया जा वास्तवर्णन, अजोगों को वास्तवर्णन, प्रिश्रों को वास्तवर्णस, आधनु आप को वास्तवर्ण से ृत्वर्णन, अवर भाल झाल झाल कर देखो मारा नहीं आई है अरे चलो चलो सबको बताते हैं अरे देखो देखो कौन आया है हम दासियों और गणिकाओं के भवन में पौरव की महरानी आई है महरानी नहीं एक रात की रानी आई है रात गई बात गई पौरव महरानी बनने का स्वपने देखा था इसने एक ही रात में धारातल पर आ गई यह तक्षिशिला वाली र नहीं हें महरानी यहानidar देखें झालink है जल सबस्वी है टेखें इसने खेंविसे रातों इसने गवलिसे रात म॰ह देखें धल्यild में है देखे आगे महरानी ये तो महरानी नहीं एक राद की रानी है प्रेज प्रेजुब नहीं पर रहा है दो प्रेज़ को लगति भी लिए प्रेज़गा प्रेज़ आएगा रहा है उड़ है। यह जज बंटे प्लिघसे प्लिषए खाने, यह जज़, यह, ज़ाने, यह, जज़, यह, जप्लिद मैंने, मैं जज़, जज़ जज़, यह, जज़, मैं जज़ doon आईगा। बढ़ दुर और में और में आव खरूए मुन का बढ़ में आव हुआ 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 मैं असफर रही माँ मैं असफर रही तक्षिश लाउर पॉरव को मित्रता के मार्क पर लाने निकली थी और आज यहां स्वैम करी हूँ महां मेरे पास कोई मार्क नहीं है मां कोई मार्क नहीं है नहीं मैं हार नहीं मनूगी मैं अपनी नियती पर नहीं रहूँगी मैं अपनी निती पर बनी रहूँगी प्रयास करती रहूँगी अपने भारत वर्ष को बचाने का जेलम के इस पार एक रानी थी अनसुया जो देश की जीत के बदले खुद को हार बैठी और जेलम के पार पश्चिम में हजारों को सो दूर एक देश मासेडोनिया अधनियर कुध मैं ! कुध मैं ! कुध मीám ! कुध मैं ! जहां एक और रानी थी ग्रीस की बेटी मसेडोनिया की रानी बेटी चाहे बेटी लग्रीस की बेटी लग्रीस की बेटी व्राइब लग्रीस कर दो कर दो कर दो कर दो अनिसुया जहां देश के मान के लिए सब कुछ खोने को तयार थी वही मैसेडोनिया के शाह फिलिप की पत्नी अपने सम्मान के लिए कुछ भी उजार सकती थी वोरानी थी ओलंपिया इस बार भी शाह का इस्तक्बाल गुस्ताखी से किया तुमने तुम जिसके लायक हो वो चहरा तुम्हारे सामने है बहुत फकर है ने तुझे अपने खून पर अब मेरी उलाद तेरे इस टूटे हुए गुरूर की निशानी बनकर ऐसे डोनिया में बलेगी तुफानों के देवता होना जियूस मुझे तुम्हारी उलाद चाहिए जियूस तुम्हारी उलाद कुम्हारी उलाद कुम्हारी उलाद कुम्हारी उलाद literature जात औरो प्रचाय कर दुटिया लिए जब हो जए पेकी हो आप आप आप्राइसरे पार स्क्राइसरे निएपमे कर देख़े के लेगार और आपवार में जाप आपा हुआ कार अएफरे जएफरे जए़ा कर देंए लिए ब bono आप निएवद प्रोग कर दो आप गदाफाना सा व इस बार भी शाह का इस्तक्बाल गुस्ताखी से किया तुम ने अब तक सीखा नहीं तुमने ये ग्रीस नहीं मैसे डोनिया है ओहो लती हो गई मुझसे शेहनशाफ फिलिप मुझे तो लगा था मैसेडोनिया की लड़किया ऐसे ही सचती है तुम जिसके लायक हो वो चेहरा तुम्हारे सामने है मैं तुम्हारी जीत का तौफा जरूर हूँ फिलिप मगर तुमसे हारी नहीं हूँ हमारे रिष्टे में जीत हार की नहीं मुहबबत की जरूरत है ओलंपिया महबबत तुमसे कुए के मेंडग की होसला वजाई के लिए समंदर आगे नहीं आता फिलिप और हो क्या तुम एक कबाईली लड़ा के बस ना कोई तैजीब ना कोई रसूक कुछ नहीं बस है तो रगों में दोड़ता हुआ गंदा खून जिसके आगे अकलिस की नसल नहीं जुकेगी मैं मिलने की बात करता हूँ और तु जुकने की मत भूल के जंग की जागीर है तू चाहता तो बंदी बना कर रखता लेकिन बीवी बनाया तुझे और ऐसा तुमने क्यों किया ये भी सब जानते हैं ताकि अपना घंदा खून हमारी नसल के साथ में लाकर अपनी नसल सुधारना चाहते हो है बस ओलंपिया तुने वो अफाद पार कर दी जो तुझे नहीं करनी चाहिए थी एक मर्द सब बरदाश्ट कर सकता है लेकिन अपे खुददारी और खून पर गाली नहीं ग्रीस पर मेरी फता सिर्फ तुझे पाकर नहीं तेरे इस गुरूर को कुछलकरी बोरी होगी सूरज को मुठी में भरने का खाब देखने वाले जल जाते हैं फिलिप और तुम्हारे खून में इतना ताब नहीं है कि अक्लिस के खून के साथ मिल सके और ओलिम्पिया अपना खून कभी गंदा नहीं होने देगी बहुत फकर है न तुझे अपने खून पर और मेरी आउलाद तेरे इस तूटे हुए गुरूर की निशानी बनकर मैसे डोनिया में पलेगी तू रहे न फिलिप दियूस की पुझा रहे नुमें जियूस का क्या परसेगा तुम पर इंतजार है मुझे तेरे खून को नापाख होने से बचाने वाले जियूस का भी और अकलीस का भी जियूस का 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल अब हमारा खून, एक वाओलम्पया नसल ना तेरी होगी ना मेरी हमारी होगी हूँ मेरे कौन में विलिब का कौन नही पाले गासिए विलिब करेंग एक विलिब बाद। झाल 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 तुफानों के देवता होना जियूस् जो जिन्दकी भर तुम्हे पूछती रही और कर भी क्या सकते थे आखिर हो तो तुम भी एक मर्द ही ना क्यों जियूस् क्यों हर जंग की कीमत औरत को चुकानी पड़ती है कभी हार की कीमत बनकर तो कभी जीत की मूरत बनकर क्यों जो आदमी को जिन्दगी देती है क्यों उसकी जिन्दगी उसी के हातों पना होती है क्यों जियूस् क्या आरत का दिल नहीं है क्या उसकी कोई खौईश नहीं है क्या उसे कोई हक नहीं है कि वो चुन सके कि किस के साथ अपनी जिन्दगी पिताएगी मैं यहां आज आशू बहाने नहीं आई जियूस बल्कि अपने आशूओं का हिसाब लेने आई हूँ मेरी दुनिया मेरा गुरूर था मेरा फक्र था लेकिन तुमने मुझसे मेरी दुनिया चीन ली बदले में तुम्हें मुझे पूरी दुनिया देनी होगी क्रीस ने अपनी हार की कीमत बना कर मुझे मैसडोनिया को सौंप दिया आज मैं अपनी जीत की कीमत के तार पर खुद को तुम्हें सौंपती हूँ जियूस मेरी अउलाद में कबाली फिलिप का गंदा खून नहीं तुम्हारा ताप चाहिए वो अलाद जो बिजली सी तेज हो और तुफानों की तरह सबको फना कर दे जो दुनिया को अपनी मुठी में ले और मेरे कदमों में डाल दे एक मर्द ने मुझसे मेरा गुरूर चीना है दूसरा मर्द मुझे मेरा गुरूर लोटाएगा मुझे तुम्हारी ओलाद चाहिए जियूस तुम्हारी ओलाद तुम्हारी ओलाद तुम्हारी ओलाद अरव वाहर उसाक मताव सबस्क्राइब। झाल… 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 कर दो अ कर दोर्ण कि अ झाल जो बात के दो पिर अग्यां जो बात 142 कि अ कि अ अ पश्चिम में विनाश का बादल उमर रहा था तो इस पार जी इसके तूफान को छाटने के लिए भारत की रक्षा के लिए एक सूरच का उगना निश्चित था जिए के बातलाई है एक अरे किहारे बढ़ा, बदेड़ा, बदेडरा को झाले जे जेड़ा, बदेड़ा! खब माले कि अपा थान में। न våra बड़ख दॉना ही तप तान में। सिरियव तो आड़ो दो थुआ ए हा में। कि सुखते न क्या है वाम जो that not gonela शुछ उना में। पिर व्पाइ्ग तBye, इंहुदैस भी прек kalau फिस खना मी किस बहुत है भाह! कि यह सब्सक्राइब किया संकीता इसका ऺाल डमाल buzz कि यह सुटने बाल जयाँ कि यह सुटने पाल से-चुटन में व Jewए हुड़ कि यह सिर्श कर दो कर दो यहाँ इस आश्रित के कक्ष में आप क्या कर रहे हैं महराज बमनी जिसका प्रयास पवित्र था उस पर विश्वास ना करके एक बड़ी फूल की है हमने भूल की अनुभूती हो ना उचित मार्क पर रखा पहला कदम होता है उसी मार्क पर हम दूसरा कदम ले रहे हैं अनुसुया क्या तो हमारे से एक भूल को भूला पाओगे सही मार्क पर कदम से कदम मिलाते हैं आरे एक साथ चलते हैं एक भूल की अनुभूती आप ने की थी और दूसरी में होने नहीं तुगी एसा लग रहा था जैसे पूरा शरीर धीरे धीरे लोहे का बनता जा रहा स्वपन कहता है कि आपका पुत्र पुरुवंश के यश को जन्म देगा इतिहास में अमर होगा उसका नाम मेरा और जी उसका बेटा अलेक्जांडर नाम रखूंगी मैं उसका सर्वश्रेष्ट पुरुशों में उत्तम पुरुवंश का पुरुशों उत्तम स्वश्रेष्ट पुरुशों में उत्तम पुरुशन रखूंग्प पुरुशों में उसका बेटा स्वश्रेष्ट पुरुश्र नाम आदारे, एक कर यह उः शेशे, बताओ डरायस कौन सा मुर्गा जीतेगा मुर्गे की जीत क्या और हार क्या हुजूर जीता तो दर्बे में और हारा तो जब्डे में कहना क्या चाहते हो फर्ज कीजिए ये काला मुर्गा तक्षिशिला है और वो बूरा मुर्गा पौरवरास्ट लबजों की गुस्ता की पर मत चाहिए हुजूर तेजारत की सियासत समझे ये दोनों एक दूसरे से लड़ते हैं खुद को दूसरे से बेहतर और ज्यादा चांबास साबित करने के लिए मगर हैसियत बस एक मौरे की है मगर मौरा बनने में क्या मज़ा मज़ा तो वो हाथ बनने में है जिसके इशारों पर मौरे नाचे सोचिए अगर इस खेल की काईदे बदल दिये जाए तो अगर पोरव राश्टर को वो हाथ बना दिया जाए तो तुम सोच क्या रहे हो दुनिया में हकूमत हमेशा तेजारत से शुरू होती है अगर आप मुझ से हाथ मिला दे तो मैं सारी दुनिया से कारीगर बुलाकर पोरव राश्टर में कार खाने लगाऊंगा जमीन आपकी मिहनत मेरी मुनाफा बरा भरीगा उसके बाद आप जब भी नजर उठाएंगे तक्षिशिवा आपको बहुत चोटा दिखाई देगा मुर्गे की सोच से उपर उठेंगे तो सुबह मुर्गे की बांग का मजा लेंगे और रात को इसकी टांग का जाइका वेपार के सुझाब में महराज को कोई दिल्चस्पी नहीं परंतु तक्षिला का सर्वनाश का प्रस्ताब मुझे अमात्य की अनुमाती के बेना सेनापती आया है आशा है कारणों चे तो होकारी पुतमन महराज ने प्रस्तुत होने का आदेश दिया है आपको नहीं अमात्या आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं आपको नहीं हजूर की शान में सर जुकाता हूं जो बात बात में सर जुका दे उस पर से विश्वास बहुत शीगर उठ जाता है व्यापरी यह खांड देख रहे हों हमारे यहां अतिती को इसे दूद में मिला कर प्रस्तुत किया जाता है इसके पीछे की सोच यह है कि अतिती जब तक रहे खांड और दूद की भाती घुल मिलकर रहे प्रसन्नता और मेल की मिठास के साथ परन्तु तुमने स्वाधी नष्ट करती है दूद ही फट गया हमारे रसोई घर में जहां दूद रखा जाता है वहां नेम्बू नहीं रखा जाता यह यहां क्या कर रही है भाई इससे यहां लाकर बड़ी भूल की है भाई एक बड़ी भूल सुधारी है शिवदाश्री दूसरी बड़ी भूल सुधारने का पुरयास कर रहे है दूसरी दूसरी भूल सुधारने करें दूसरी डरायस जो खांड के भाती मिलने में नहीं नीबू के भाती काटने में विश्वास करें उसका स्वागत नहीं होता हमारे हां व्यापारी हो जो ना कहा गया हो उसे समझने की बुद्ध्य अवश्च रखते होगे आशा करते हैं पौरव राज्य में दुबारा तुमारा मुख दिखाई नहीं देगा रुकिए अपना हाथ आगे बढ़ाईए बढ़ाईए ये भी हमारी रीत है कि जब आती थी अपने घर को लोट रहा हो तो हम आशा करते हैं कि उसकी यात्रा संपून और संपन्द हो और एक बात स्मरन रखना वैपारी और नारी में एक अंतर भी होता है वैपारी अपने लाब के लिए किसी भी संबंद से खेल सकता है परंतु नारी किसी भी लाब के लिए संबंद का वैपार नहीं करती किसी कि अपार। हुआ है एक है। बहुत उंचाई से गिराया है हमको भारत वालोंने हुजूर। बाज गिरता है शिकार करने के लिए मोशिस। और फारस का ये बाज इस सोने की चिडिया का शिकार करके रहेगा। मैं जा नहीं रहा हूँ। बस चंद कदम पीछे हटा रहा हूँ। ये बाज लौट कर आएगा। विचित्र स्वअपन था। एसा लग रहा था जैसे पूरा शरीर धीरे धीरे लोहे का बनता जा रहा। बस बस रिदय धड़क रहा था। बहुत ही बहुत ही विचित्र अनुभव था। आपकी गरना क्या कहती है अचारी। क्या है इस सपने का अर्थ। एक कर्ववतिस्त्री का स्वपन उसकी संतान और संतान के पिता का भाग्य या दुर्भाग्य का संकेत होता है राजन। तो क्या लाने वाली है हमारी संतान। भाग्य या दुर्भाग्य। सवभाग्य राजन, सवभाग्य। और कुंडली कहती है कि महरानी एक पुत्र को जन देंगी। और स्वपन कहता है कि आपका पुत्र पुरुवंश के यश को जन्म देगा। इतिहास में अमर होगा उसका नाम। वो महाशक्तिशाली और शहनशील होगा। ऐसा बाहुवली जो आज तक न हुआ और न होगा। धड़कता हृदय ये संकेत है कि उसके बलिष्ट शरीर में दयावान हृदय होगा। शक्ति और करुणा का संगम होगा आपका पुत्र। उसे कोई पीड़ा अनुभा नहीं होगी। परन्तु वो सब की पीड़ा को समझ पाएगा। रहें बलिखा रहें रहें, रहें! रहें, रहें, रहें.. तुम्हारी तकलीफ मैं सुदोनिया के लिए खुशियां लेकर आएगी तुम्हारी कुर्बानी हमेशा याद की जाएगी सुनहरे कल के लिए आज तकलीफ लेनी पड़ती है तुम्हे इस लोहे के बैल के अंदर बंद करके नीचे से आग लगा दी जाएगी पहले तुम्हे थोड़ी तपन होगी फिर जब आग की तपन तुम्हारी खाल को भूनते हुए तुम्हारे गोश्ट तक पहुंचेगी तो तुम्हारी रूस से चीक निकलेगी और जब तुम्हारी रूस से निकली हुई चीक, इस बक्तरबंद बैल के जिस्म से होती हुई, उसके नथुनों से निकलेगी, तो उसकी गूंज आसमान तक जाएगी, और ये तैह हो जाएगा, कि तुमने अपने आने वाले शाह की, मेरी और जियूस की उलाद की तकलीफ, त तुमने अपना ली है, जितना ज्यादा दर्द तुम महसूस करोगे, उतना कम दर्द इसे महसूस होगा, तुम्हारी कुर्बानी का बीच, उसे खुशियों का फल देगा, कि एतनी का un जूस है क्षियों का जितनी का जितनी का फलुमштया का जितनी हैł किए, कि फ्यादा झाऊगा जितनी का वाले किए, किए, मुआगा भ्हार, तुम जितनी का जितना की, जितनी सillä画 कर दो कर दो कि अदुम्ही mess desen और डि मुफा और इीकान सुछ track बाज कर आड़िए और पिभ्समॉ dशरर गिल्ग और कि अदो और इतास घ्ञक है इतास ऑो कर दो से इतज है घ्ड parecerक कि अ अगा सथा ने मुफा ज़ राजन आपकी संतान वर्ष के सबसे पवित्र समय जन्न लेगी श्रावण मास के शुक्ल पक्ष में इसी समय समुद्र मन्थन हुआ था और उस समुद्र मन्थन से अम्रित निकला था जो चौदह रत्नों में सर्वश्रेष्ठ था आपकी संतान भी वैसी ही होगी सर्वश्रेष्ठ पुरुषों में उत्तम अलंपिया क्या पागल्पन है ये ये पागल्पन नहीं बल्कि मेरे आने वाली अउलाद की खुशाली की तयारी है क्या मतलब मतलब मैं मैं बाप बनने वाला हूँ सुना तुम लोगोंने मैं मैं बाप बनने वाला हूँ मैं बाप बनने वाला हूँ नहीं फिलिप मैं मा बनने वाली हूँ ये मेरी और जियूस की अउलाद है इसमें तुम जिसे कबाईली का गंदा खून नहीं बलकि एक देवता का जलाल है जिसे भीओर के भीओगना जिसे की अउलाद है राजन आपकी संतान वर्ष के सबसे पवित्र समय जन्न लेगी शावन मास के शुक्ल पक्ष में इसी समय समुद्र मन्थन हुआ था और उस समुद्र मन्थन से अम्रित निकला था जो 14 रत्नों में सर्वश्रेष्ठ था आपकी संतान भी वैसी ही होगी सर्वश्रेष्ठ पुरुशों में उत्तम पुरुशोंत्तम क्यों अनुसुए हाँ पुरुवंश्का पुरुशोंत्तम पुरुशोंत्तम सापन के लिए सत्य का नाज नहीं किया जाता अनुसुया तक्ष शिला एक तक्त्य है और एक भारत एक भ्रम आज पौरवराज ने बदू नहीं जिती तक्ष शिला ने अपनी बेटी हरी जब व्यक्ति प्रसन्न हो तो उसके मुख पर सोच की रेखाय अधिक सपष्ट दिखाई देती है अनुसुया कोई अशंका है अशंका नहीं एक आशा है जो अधूरी रह गए एक सपना जो पूरा हो रहा है जो जीवन में खुशिया लाएगा और एक अधूरा छूटा सपना मन में शूल बन कर चुबरा आ रहे मैं चाहती हूँ कि हमारी संतानिक ऐसे भारत वर्ष में आए जहाँ पर एकता हो एक दूसरे के लिए सम्मान हो उस भारत वर्ष में नहीं जहाँ पर शर्त्रुता और शर्यंत्र हो बर्गत के व्रिक्ष के बीच राय के दाने से भी छोटे होते हैं पता नहीं क्यों आरे मुझे ऐसा अभास हो रहा है जैसे कहीं न कहीं वो वर्गत का व्रिक्ष पनप रहा है जो हमारी देश को अपनी छाया में लेने को अतुर है यहाँ पर शर्त्र ये लेना से से बीच हो खहा है अगर मेरी नसल का बीच तेरी कोख में ना पल रहा होता ना उलम्पिया तो इस गुस्ताखी के लिए तेरा सर कलम करवा देता मैं नहीं चाहता के तू अब कोई ऐसी हरकत करें जिससे मेरी नसल का नाम खराब नाम नहीं पूरी की पूरी नसली खराब है एक आंख से अंधे फिलिप पहले तो देखते आधा थे अब आधा सुनने लगे क्या तुमने आधा ही सुना है ये जियूस की देन है मेरा और जियूस का बेटा जियूस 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 कौन जियूस कैसा जियूस देख तेरे सामने कौन है ये वो है जिसने तेरी नसल के लोगों को घुटनों पर जुकाया ये वो है जिसने अपना मुकदर अपना लहू बहा कर बनाया ये वो है जिसने एक छोटी सी जागीर को एक सल्तनत बनाया शेहनशा फिलिप वो शेहनशा फिलिप जिसकी सल्तनत वहीं शुरू और खत्म हो जाती है जहां सूरज दूपता है शेहनशा फिलिप मेरा और जिसका बेटा वहां तक अपनी सल्तनत बनाएगा जहां सूरज उकता है भारत भारत पर हकूमत करेगा वो एक सूरज फलक पर तो दूसरा जमीन पर होगा अलेक्सदैंडर अलेक्सदैंडर नाम रखंगी मैं उसका तुम अपने आपको शेहनशा कहते हो वो होगा शेहनशाओं का शेहनशा अलेक्सदैंडर महान होगा वो अपना मुकदर अपने खून से नहीं दूसरों के बहते खून से लिखेगा तुमने अपना मुकदर बनाया वो मुकदर का सिकंदर बनेगा वो सिकंदर जो भारत जीतेगा अपना जीतेगा आर्य मेरी भाई थोड़े हटी जरूर है परन्त मुझसे बहुत प्रेम करते हैं और मुझे पून विश्वास है कि कोई गंबीर स्थिती नहीं आएगे यदि स्थिती गंबीर हुई तो भी हमारी सिना पहाडियों के पीछे सज है बस एक संकेत वर देने की देरी है सारी काओ संदेक्षण मेर्ड़ मेर्ड़ एक मेर्ड़ एक मेर्ड़ कर दो कर दो कोई शस्त्र नहीं चलाएगा जानना चाहूंगा अपनी मृत्यों की चखट पर क्यों आए इन्हें मैं लेकर आई हूँ जेश्ट कर दो कर दो कर दो झाल झाल जब एक राजा एक राजा से प्रश्ण करे उत्तर राजा से ही आना चाहिए अवश्य उत्तर देते हैं यदि पुरुवन्षी राजा बनकर आय होते हैं करन्तु आज तुम्हारे द्वार पर एक राजा नहीं एक पिता आया है वो ये शुनिश्चित करना चाता है कि उसका पुत्र और तुम्हारा भांजा हमारे शत्रुता के दिवार से नहीं मित्रता के दिवार से इस संसार में आये एक पती को अपने पत्नी के बलिदान और सोच को समझने में समय लगा परन्तु अश्चरी तुम सगे भाई होकर उसकी मन्शा ना समझ सके अनुसुया ने हमसे विवा तुम्हारे प्राण बचाने के लिए नहीं हम दोनों को साथ लाने के लिए किया था हम भी राच शत्रता के सगनी को बढ़ाने में वर्चों लगाए हमने अज एक शन आया है मित्रता के थंडी वर्षा में फीगने का तक्षशिला और पौरव राज्य को एक नए भारत की नीव बनाने का तब तुम पर निर्वर करता है अम्भी राच इस शन को इतिहास बनाते हो या इसका परिहास करके ऐसे ठुकरा देते हो करता अहाँ है करता अहाँ कर दो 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 और हुआ अन्तता, तुमारा स्वपन पूरा हुआ, ननेद्रानी, जो शत्रुता घुन बनकर, तुनों देशों को खा रही थी, वो समाप्त हुई, और सबसे अधिक प्रसन मैं हूँ, क्योंकि अब मेरे पुत्र को, अपनी बुआ, वो भाई से मिलने से कोई सीमा नहीं रोख सकती, हाँ, अब आम भी कुमार और पुरुशोत्तम, दोनों मिलकर भारत का भाविश्य लिखेंगे, पुर्शोत्तम, हो, पुर्शोत्तम, बड़ी शीग्रता में हो, नाम भी सोच लिया, हम, पुर्शोत्तम, अथी सुंदर, जैसे किसने दिया ये नाम, इनुने, सुना आपने अम्भी कुमार शीगरी आपके साथ खेलने के लिए आपके छोटे भाई आ रहे हैं आप विश्राम कीजिए पारवराज इन नानत भावी की बातें समाप्त होने वाली नहीं यहीं बोलते बोलते दोनों भाईयों के विवाहत तक की योजना बना लेंगी ए आईये आईये शीदाश्री अपने भाई के अपमान के प्रतिशोत के लिए आपने एक नाटक खेला था ना अब मैंने भी एक नाटक खेला है अपने मात्र भूमी के प्रतिशोत के लिए कैसे लोगी अपने अपमान का प्रतिगार पूरे तक्षिशिला के समक्ष आपको अपना सर मुलवाना होगा जिस पती ने तक्षिशिला के सीने में अपमान के विश्च से भरी कटार भोकी उसे विश्च से भरी कटार से मार कर तक्षिशिला के अपमान का प्रतिशोद लिया डरायस अनुसुया हाँ चलो आप चलिया मैं भी आती हूँ शीघराना हाँ आतार अनुस्क Cambod सार स्टारस सेनापती रिपुदावन आप यहां और महारानी आप यहां वो जो मैंने अभी देखा मरं तु महारानी हुआ क्या है स्वयाम देख लीजेगा यहां किसी विदेशी को देखा है विदेशी नहीं तो महारानी विदेशी नहीं चुपेष लीजे़ब बाफerson किसी नहीं अटिए लेखाव attend जेखा किसु помoin चुखल। आप यहाँ यही प्रश्न तो मैं भी पूछ सकता हूँ कहीं ऐसा तो नहीं पौरोवरानी कि आप मुझे पर द्रिष्टी रख रही मैं महारानी की सुरक्षा के लिए उनके साथ हूँ सर्प कले में लटका हो तो सुरक्षा की अवश्यक्ता सर्प को नहीं कले को होती है कोई भरोसा नहीं इनका कि यहां कौन क्या खेल खेल रहा है कि यह उनके साथ हूँ कर दो कर दो महराणी अब तो पताईए आप क्या खोज रही वो डर कुछ नहीं कदाचित ये मेरा भ्रह्मी होगा महराणी अब आप विश्राम केचे कल के लिए सच रही है कल बहुत बड़ा दिन है कल? क्या है कल? कल और राश्टर को उसका राजकुमार मिलने वाला है हाँ मुझे विश्राम ही करना चाहिए कल बहुत बड़ा दिन है कल का दिन तारिक कयामत तक याद रखेगी अर्थमिसिया कल दुनिया में वो आने वाला है जो दुनिया का नक्षा बदल देगा तुम जियूस की पुजारन हो इसलिए मैं चाहती हूँ कल जब जियूस का बेटा मेरी कोक से जनम ले तो तुम वहां मौजूद रहो गुस्ताखी माफ मलेका मगर मेरी जियूस की नाम है इनसानों के लिए मुझे मंदर चोड़ने की अजाज़त नहीं मेरा बेटा इनसान का नहीं उसी जियूस का बेटा है जिसके नाम तुमने अपनी जिन्दगी की है ये आपका वहम है मलिका एक इनसान जियूस की अउलाद कभी नहीं हो सकता आपके कोक में जियूस का नहीं शाव फिलिप की अउलाद है और आपको दुआओ के नहीं दवा की जरूरत है मलिका जरूरत तुम्हे है अर्थमिसिया उस हकीकत को जानने की जो मेरे कोक में बल रही है और इसका एसास खुद तुम्हे जियूस करवाएंगे और मेरा यकीन मनो अर्थमिसिया तुम गवा बनोगी मेरे बेटे के दुनिया में आने के जश्न की मेरे इसका जश्न की गवा कुम्हे जस्न की हुआ हा हुआ है हुआ हा हुआ हुआ है पुम्हा हुआ है झाल, झाल, झाल झाल, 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 झाल अनसिया, वोट सब वहाँ चल रहा है, और तुम यहाँ खड़ी हो जेश्ट, आपके मन में मेरे लिए अब भी रोश है क्या? जेश्ट, कुछ है जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ पॉरव राष्ट्रो और तक्षिशिला के बीच चुम मित्रता हुई है वो संकट में है मैंने उस विदेशी, विदेशी वैपारे डरायस को यहाँ पर देखा है यहाँ? वो यहाँ कैसे आ सकता है? पता नहीं क्यों, मुझे ऐसा आभास हो रहा है जैसे जैसे कुछ अशुब होने वाला है उस डरायस को पॉरव राष्ट से निकाल दिया गया था कदाचित वो यहाँ प्रतिशोद के लिए हो जेश्ट जेश्ट, मुझे लगता है कि पॉरव राष्ट को सब कुछ सत्य बता दिना चाहिए भाई बेन में बड़ी गंबीर चर्चा चल रही है महराज यह भी तो हो सकता है कि तुम्हारा ही कोई अपना उस डरायस से मिला हो अब अगर पॉरव राष्ट को कुछ बताया तो हो सकता है कि भेदी सावधान हो जाए इतनी कठिनाई से हमारी शत्रुता दूर हुई है मेरा विश्वास करो यदि वो डरायस यहां तक्षशला में है तो एक पहर में वो हमारे सामने खड़ा होगा प्रुआ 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 खड़ाए प्रुआ उड़ा प्रुआ एक्षशला में हो में हमारे दूर प्रुआ यहां प्रुआ प्रुआ यहां झाल ना जाने कब समझेंगे लोग जियूस कि मेरी कोक में उसको बाईली फिलिप की नहीं तुम्हारी उलाद है ना समझों को समझाने के लिए करश में दिखाने जरूरी हैं तुम्हारी हैं तुम्हारी हैं जो तुम्हारी उलाद का जलाल नहीं देख पा रहें उनके लिए रोशनी जरूरी है कि में पहरी हमें हाग हाग मेरी जीश के बंदory में हाग हाग कि मम जो शाप कर दो कर दो झाल मलीका, हट जाएए, जूस का कहर बर्पा है कहर नहीं रह्मत बर्सी है मैं सुदोनिया वालो जूस का इशारा है ये कि मैं सुदोनिया की इस जमीन पर पैदा होने वाली कि मेरी इस उलाद में उनका जलाल है कि दुनिया को अबजियूस की जुरूरत नहीं क्योंकि उनकी उलाद यहां आने वाली है जो इस आग की तरह पाक है और जिसके जलाल से सारा मैसोदोनिया रोशन हो जाएगा यह क्या कह रही है मलिका तुम सब इस तकबाल करना दुनिया के होने वाले शेहनशा का अलेक्सदांदर का नहीं बलकि पूरे मैसोदोनिया को साबित हो गया कि यह जी उसकी उलाद है तुम्हारे उस शेहनशा फिलिप की नहीं अब ना तुम पर किसी मंदिर की बंदिश है नो किसी देवता की इसी लिए कलजियूस के बेटे के जनम पर वक्त से पहुन जाना और आइंदा याद रहे कि एक मलिका की गुजारिश एक घुलाम के लिए किसी हुक्म से कम नहीं होती जाई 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 होताः एक मेंहाँ जाई होताई एक मेंहाँ एक बाते मेंहाँ यह तो डराइस का सहायक है इन्तिजमात फुक तहे हुजूर आपने जैसा सोचा सब वैसे ही होगा बहुत खूब मुश्यस जो खाब पौरव राष्ट्र में पूरे नहीं हुए वो यहां तक्षिशिला में पूरे होंगे और तक्षिशिला में भी तुम्हें वही दीवार खड़ी मिलेगी जो पौरव राष्ट्र में तुम्हारे सामने थी डरायस अपने भाई के अपमान के प्रतिशोत के लिए अपने एक नातक खेला था ना अब मैंने भी एक नातक खेला है अपने मात्र भूमी के प्रतिशोत के लिए कैसे लोगी अपने अपमान का प्रतिकार पूरे तक्षिशिला के समक्ष आपको अपना सर मुलवाना होगा जिस पती ने तक्ष शिलाक के सीने में अपमान के विश्च से भरी कटार भोकी उसे विश्च से भरी कटार से मार कर तक्ष शिलाक के अपमान का प्रतिशोद लिया ये मेरी जन भूमी है और अब तुम्हारी मरन भूमी होने वाली है एक भूल में दो बार नहीं करती पिछली बार अपती थी समझ का शमा कर दिया था पर अपने कारोबारी और शिकारी एक बार दोखा खा के दुबारा गल्ती नहीं करते शहजादी हुजूर गलत जगा सोदा कर बैठा था में पिछली बार परसाजेदार इस बार ठीक चुना है परसाजेदा बार जेश्ट आपने इस्विदेशी के साथ मिलाया हाथ मिलाया किसी के पाउं तले तक्षिशिला का सम्मान नहीं को चलवाया तक्षिशिला ने अपमान के लिए पारवराष्ट्रो के नत भेट की और मैंने तक्षिशिला के सम्मान की नत उतार दी अपने भाई के शत्रो से विवाह किया तुमने मैं मान रहा चला आया पर तक्षिला का उपहास मैं नहीं भूल सकता हो परन्तु जेश्ट वारव राज ने अपनी भूल स्विकार भी तो की मुझे माहरानी घुशित किया आपसे संदी की और तुमने उसे फिर से अपना लिया और उसका मैला रख्त अपनी कोख में लेकर यहां उत्सम्वनान ने आई हो जेश्ट एक स्ट्री की लज्जा भंग करके आप राधी उसे पत्मी स्विकार कर ले और स्ट्री उसे ख्षमा कर दे यह हमारे यहां की परंपरा नहीं है अनुसुया हमारे यहां प्राण से अधिक सम्मान को महतु दिया जाता रहा है गर्व होता मुझे गर्व होता यदि उसी ख्षण तुम बमनी का सर धड़ से अलग कर देती बरंतु सुहाग की चूडियां पहनने के बाद तुम्हारे हाथों में तलवार उठाने की ख्षमता नहीं रही पर मैं अभी जीवित हूँ नपुनसक नहीं मैं और इसलिए संधी प्रस्ताव स्विकार किया मैंने प्रतिशोद लूँगा मैं उस बमनी से उसके भाई शिवदत से और तुम्हारी कोक में पल रहे बमनी के इस बीज से ये आपकी बेहन की संतान है जेश्ट पमनी का सपोला है ये तुम्हारा पती पमनी और उसका ये सपोला कल का सोर्यास्त नहीं देखेंगे तुम्हें स्वयम को पवित्र करना है अपनी मात्र भूमी के अपमान का प्रतिकार लेना है हमें पस पस जिस संतान को आप मार डालने की बात कर रहे है ना उसमें आधा रख भरंद वल्ष का भी है वस्तर यदी मेला हो जाए तो उसे धोया जा सकता है अनुसुया बरंद तु यदी रख तक लंगी थो जाए तो उसे बहा देना ही श्रिष्ठ है नहीं मैं आपको ये कभी नहीं करने दूखी श्यमा करना अनुसुया परंद तु मेरे लिए मात्र भूमी का सम्मान मेरी बहन के सफाके से भी बड़ा है तो ठीक है तो अपनी बहन से प्रतिकार लीजे ना ना में ये विवाह करती ना ये सब कुछ होता कि ये सब कुछ मेरी वज़े से हुआ है ना तो तो प्रतिशोन भी मुझसे लीजे ना जेश्ट अपनी बहन से मार डाले मुझे हत्या कर दीजे मेरी परंतु मेरे पती और मेरे बच्चे को अभी दान देदीजे जेश्ट मैंने आपकी आखों में ये अपमान के आसू दीए ना तो तो इसे मेरे रख से धोलीजे जेश्ट परंतु मेरे बच्चे और मेरे पती को छोड़ दीजे आप जो कहेंगे आप जो कहेंगे जैसा कहेंगे मैं सब करने को सजी हूँ जाए बस आप मेरे बच्चे और पती को छोड़ दीजे जो वचन दे रही हो उसका आर्थ जानती हो हाँ और मैं पून करने को सची हूँ तो ठीक है जब बमनी ने तक्षिला का अपमान किया था उसका निमित्ते तुम बनी अब कल तुम स्वयम अपने हाथों से बमनी का ऐसा अपमान करोगी कि पौरा वराष्ट्र उसे बूर न सके कि जडे तो कि अपमान अपमान करोगी यार न पूर्ट्ट्र れधरी कि अपमान करोगी आर्ट्र को था पास इस बढ़ागी इस बढ़ागी बमनी ने बीच्पने झाल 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 हम एतनी दूर क्यों खड़े हैं हुजूर ये बौरो मुल्क नहीं है हम या मेमान है गर दुश्मन का हो या दोस्त का जहां आग लगी होती है वहां से दूर खड़े रहने में ही समझधारी है मोशिस चिंगारी नहीं लगती और हाथ भी सिख जाता है आज जो यहां होने वाला है उसका दीदार करने के लिए इससे बेहतर जगा नहीं हो सकती आज फिर से यहां दो मुर्गों में जंग होगी तक्षी शिला और पोरव राष्ट्र और यहां खड़े रहकर हम एक की बांग का मजा लेंगे और दूसरे की डांग का जाईगा और अगर पिछली बार की तरह अनुसुया नहीं इस बार भी कोई खेल खेला तो तो ना तो बांग सुनने लाइक रहेंगे ना टांग चकने लाइक प्रणी पाथ आरे है और भाग यह हमारे कि आपको हमारा स्मर्ण तो हुआ अन्यता लग रहा था अपने भाई के घर आकर आप तो हमें भूली काई नहीं आरे वो जिसने हमारा जीवन सज्जा किया वही आज उत्सव के लिए हमें सज्ज करेंगी एकांत हमारे केश बांदुलाने सुए है नहीं आरे यह मुझे नहीं होगा क्यों बात क्या है मुझे आपसे कुछ कहना है आरे बोलो आनसुए आरे आरे है और अब राज आप अब तक सज्ज नहीं हुए अनुष्ठान का मुहरत बीता जा रहा है पहले सेवकों ने हम पती पत्नी को एक दूसरे से दूर रखा हुआ था कुछण मिले तो तक्षिशिला नरेश स्वयम आगा है पत्नी आपकी सैसुराल भी आपका और अवसर भी मिलेगा बस यह अनुष्ठान शीगर पूर्ण हो जाए पूरा तक्षिशिला आपकी प्रतिक्षा में है क्यों नुश्या तक्षिशिला की प्रतिक्षा समाप्त की जाए जी जी जेश्ट पूरा वराज अपनी बहन को एक सूचना देनी है यदि आप अनुमती दे आवश आवनसुया पमनी को सावधान करने का प्रयास भी तुम हर समय मेरी त्रिष्टी में हो कहीं ऐसा ना हो कि मैं हमारा साथा पंक कर दूँ एक फूल और इस पमनी के साथ तुम्हारी संतान भी समय क्यों कि सूचना शुब है ना चीग राइए विधी आप दोनों को ही संपन्य करनी है क्या हो अनसुया चिंतित हो नहीं एसी कोई बात नहीं हारे तो ठीक है अनुष्ठान के लिए विलम हो रहा है हमरे केश बांद दो आरिये आप मुझ पर विश्वास तो करते हैं ना स्वयम से भी अधिक तुमने जो किया है वो कोई नहीं कर सकता नुष्विए शत्रुता की जो धरा सहस्त्रों का लहू पेकर भी अपनी प्यास नहों जाबाई तुमने उस पर मित्रता और विश्वास कांग को रोपा सब को अनुभव करा है कि एक एक उंगली बन कर रहना जीवन नहीं मुठी बन कर रहना आवशक है एक देश बनना आवशक है एक महान राष्ट्र बनना आवशक है नोर हमारे आनंद में एक आनंद और बढ़ जाएगा जब कल हमारा पुत्र पुर्शोत्तम जन्वलेगा पुर्शोत्तम हम अपने अंत तक तुम्हारे साथ रहें इससे अधिक हमारी कोई कामना नहीं मरते समय भी तुम्ही को देखना चाहते हैं जिस पती ने तक्षिशिला के सीने में अपमान के विश्च से भरी कटार भोकी उसे विश्च से भरी कटार से मार कर तक्षिशिला के आप मान का प्रतिशोध लिया वक्रतुंड महाकाय सुर्य खोटी समप्रभा निर्विग्नम कुर्मेदेव सर्वकार येशु सर्वदा ओम जैन्ति मंगला काली भद्रकाली कपाली नी दुर्गा शिवक्षमा धात्री स्वाह स्वधा नमस्तुते जैत्वम देवी चामुंडे जैभूता बहारणी जैसर्वगते देवी कालडात्री नमस्तुते मधु कैटब विद्बंसी विद्ध्यात्री वर्दे नमा रूपम देही जैम देही यशो देही त्विशो जही तक्ष शिलाकुमारी अनुसुया के सिमान्तुनें संसकार में आप सबी का स्वागत है सिमान्तुनें संसकार इसलिए किया जाता है ताकि होने वाली माता प्रसंद हो साथ ही होने वाली संतान भी प्रसंद हो रित्य अनुसार, पौरो राज, देभी अनसुया की केस सज्जा करेंगे जिसका प्रयास पवित्र था, उसकर विश्वास ना करकी, बड़ी भूल की है हमने क्या तो हमारे से एक फूल को बुला पाओगे क्या इइ एक विवास पना पाँ कि भूला है क्या हमारे अना प्रयास चाहरे खामं आह मारे विए्याद हम वचन देते हैं अनुस्विया सदा तुम्हारा सम्मान करेंगे और उस सम्मान की रक्षा करेंगे आप चिंते दिख रहा है मात ते हाँ समर सिंग मुझे किसी आने वाले संकट का संदे हो रहा है आप मेरा कितना सम्मान करते है और उस सम्मान की कितनी रक्षा करते है जे मैं प्रारम में ही देख चुकी हूँ पौरवनरिश अब ना तो मुझे आप से कोई भी सम्मान की इच्छा है और ना ही किसी सीमान तोनेयन संसकार की अभिलाशा जे से अफ़िग झाल प्रॉप्ख ऍल तुम्हारा दात पर यह क्या है? हम समझे नहीं अनुसुया क्यों? शडियांतर करना जानते हैं शडियांतर समझना नहीं अभी नहीं करना जानते हैं अभी नहीं समझना नहीं अपने भाई की अपमान के प्रतिशोत के लिए अपने एक नाटक खेला था ना? अब मैंने भी एक नाटक खेला है अपने मात्र भूमी के प्रतिशोत के लिए झाल प्धाल मुश्यस अब केल शुरू हुआ मुश्यस अब केल शुरू हुआ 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 है स्वर तुम्हारा है अनुसुया परांतो शब्द नहीं बताओ किस दवाव में हो अपने कुछले हुए स्वाभिमान के दवाव है अपने मात्र भूमी के अपमान के दवाव में अपनी अधूरी इच्छा के दवाव में उस दिन आप चाहते तो मेरी सरलता से हत्या कर सकते थे परन्तु आपको मेरे कुछले हुए स्वाभिमान को तक्षे शिला जो भीशना था आज मैं भी चाहूँ तो आपकी सरलता से हत्या कर सकती हो परन्तु नहीं आपके कुछले हुए स्वाभिमान की अर्थी पौरव राष्ट जो भेजनी है मुझे झापके कुछले हुए झापके तुम्हारी तृष्टी बता रही है कि सत्य कुछ और है बताव अनुसुया क्या है सत्य सत्य ये है पारवराज कि मेरी बेहन प्रसन नहीं है तु बताव अनुसुया तुम्हें प्रसन न करने के लिए हम क्या कर सकते है क्या दुख है तुम्हें तुम हमारे कुल दीपक को चन्म देने वाली हो क्या अब भी तुम्हें हमारे उस फूल की पीडा है जिसकी हम शमा मांग चुके हैं भूल? भूल कहकर भूल शब्द का अपमान मत कीजे पौरवनरिश अपने व्यक्तिकत प्रतिशोत के लिए एक स्त्री के साथ विवा करना उसके साथ एक रात्री बिता कर उसका परित्या करना भूल नहीं अप राध है भूल क्या होती है जानना चाहते हैं आप? भूल वो है जो मुझसे हुई है ये जो मेरी कोक में पल रही संतान है ये मेरी भूल है आज वो प्रतिशोत के मार्क से इस संसान में आएगा ये मेरी भूल थी और इसी भूल का प्रश्चा ताप करना है मुझे और आपके अपराध का प्रतिशोत बहुत बड़ी भूल हुई है महराज कहा था तक्षिला वालों से केवल शत्रुता के संबंध हो सकते है भूल नहीं अपराध हुआ है हमसे श्वतर श्रीम और हर अपराध का तंड निश्चित है बताओ अनसुया कौन से इच्छा पूर न रह गई है तुमारी बोलो कैसे लोगी अपने अपमान का प्रतिकार क्या है हमारा दंड अपमान का एक ही डंड है एक ही प्रतिकार है और वो है स्वाभी मान छीन लेना केश जो शरीर के सबसे उपर होते हैं व्यक्ति के सम्मान का प्रतिक होते हैं बात अगर स्त्री की हो तो विवाह के पूर्व साथ सुहागने उसे गूंठती हैं और विद्वा हो जाने के बाद उसके केश से चुड़ा मनी निकाल दी जाती है और बात पुरुष की हो तो उसके केशों पर सम्मान की पगड़ी पहनाई जाती हैं परन्तु आप तो किसी भी सम्मान के पातर ही नहीं हैं पौरवराज इसलिए आपका डंड यह है कि आपको अपने केश त्यागने होंगे पूरे तक्षिशिला के समक्ष आपको अपना सर मुणवाना होगा और यही जुका हुआ सर लेकर यहां से सदा के लिए चले जाना होगा नहीं पौरवासी सर कटा सकते हैं पर सर जुकाएंगे नहीं महाराज यह हम कभी सुविकार नहीं करेगे बला ही हमारे प्रान ले लो शुकार है प्रूल आप कर दो इनके केशु धरो ठेरो प्रहार किसी और के हाथों से हो तो प्रतिशोत का आनन्द आधा रह जाता है तुम्हे प्रेम पूरा दिया प्रतिकार भी पूरा देना चाते हैं हमारी इच्छा है कि तुम सोयम हमारे केश उतारो आते होत्ताम आते होत्ताम अनोसोया आते थे के चाप पूर्ण करो साम आते हैक आते हैं झाल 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 आर्या यह शुप नहीं अनुसुया को रोकिए समय के साथ प्रतिश्योत का वियंजन और स्वादिष्ट होता जाता है अलका अंभी कुमार के आखों से हाद अड़ाओ ताकि वो देख सके के तक्ष शिला का अपमान करने वालों के साथ कैसा व्यवहार करना है उसे क्या हुआ अनुसुया हाथ क्यों काप रहे हैं तुमारे प्रतिश्योत लेने का साथ नहीं साथ है तो आगे बढ़ो और हमारी त्रिष्टी से त्रिष्टी मिलाकर हमर मान भंग करो मढ़ो आगे प्रुष्टी झाल प्रुष्टी लुप्र यहां प्रुष्टी प्रुष्टी कि अजय को ब सिछए टोस्टा करो और अजय को अनुट को अनुट को अनुटार। कि अनुट को तया सकते हैं कि अनुट को अनुट को कि दो अईवी और रहा हु और वहा हुआ हो कि आ सेया फ़े कि दो अग बरुब हो पहा हुआ। फिस प्राइब यूट wil Εود प्रज ऴेल त Claire іш अशित श्राइब श्रण ज्राइब श्राइब श्राइब व्राइब स्राइब देख लो तक्षे शिला वासियों तक्षे शिला की बेटी ने अमारी मात्र भूमे के अपमान का प्रतिशोध लिया जिसने तक्षे शिला की पगड़ी उचा ली आज कोई पगड़ी उसका जुका हुआ सर उठा नहीं जकती कर दो सकती है कि रुको मात अनुसुया हम अभी और से सकते हैं वह अनुसुया वह देश भक्ति का अध्भुत उदारन प्रस्थत किया तुमने शत्रों से प्रतिशोद लेना सरल होता है परन्तु जिस पती ने तक्षिशिला के सीने में अपमान के विश्ट से भरी कटार भोकी उसे विश्ट से भरी कटार से मार कर तक्षिशिला के अपमान का प्रतिशोद लिया वाँ राज वाँ राज प्रदाए झाल झाल हम अपने अंत तक तुम्हारे साथ रहें इससे अधिक हमारी कोई काम ना ने मरते समय भी तुम्ही को देखना चाते हैं अपने गाल झाल तुम्हारे साथ कर दो अंड़ दो भाषब कर दोiger कर दो दो कर दोग्गति से हम लोगे कर दो कि अंड़ और बुद्टाब कर दो पिन्हें पिलो कि अ अन्म प्रुदार है झाल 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 उसके लिए तुम जैसे भावो को प्रमित करना कथे नहीं हैं। पौर वराज्य के भले के लिए हिस हरसी कोख में पल रहे तक्षिश लाके सपोले की हत्यो कुर्णाव शक्र प्र०ॉपर्णेश कोष 주ग्य हराजन कि यार्णेश के विए तक्रितम है कि यार्णेश कि यार्णेश क्षच़ ने APP लेपे अरीकियाश प्रुपर्णेश रहाजे मुझे मार्क दोरी पुदमन मेरे पुदमन हूँ शत्रूओं का दमन करता हूँ अपनों का नहीं परन्तु आपने अगर महारानी को हानी पहुचाने का प्रयास भी किया तो आप पे भी प्रहार करने को बाती हो जाओंगा मैं साफदान से आपती कोई मत्य हमें नहीं आएगा इसने मुझ पर दलवार उठाएगा अब इसका सर कट कर करेखो महारानी में जाता तेर तक ने रोक पौंगाएने महारानी आप यहां से जाएगे और अपने संतान की रक्षा कीजिए हट जाओ समर सिंग मेरे मार्क से हटो मैं कहती हो हट जाओ महारानी जल जाएगे यह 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 हम यह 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 पाच कर नजने बाएग प्रकून! क्या जारा ङिप चाइए खरो! सेविव और घाए है आचिपा हो गयानु सुया! कि अाचिपा यूए नचिपार आचिए टार्टा आचिपार। देख रहे हो जियूस सबको तुम्हारी उलाद के आने का इंतजार है पूरा मैसोदोनिया आज जश्न मनाने को तैयार है देख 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 एाइ भार यूरा है देख़ जो दो है घाएगा! नच्छर चाहाँ प्रव जो फुम्हार है बहुआ बहुआ है प्रुम्हार है कर दो कर दो करे द ए insights अलेक्जेंदर के आने का वक्त हो गया है देखो जिवस इशारा कर रहे हैं अधिक दूर तक नहीं गई होगी हाह करिए कि कि लुओ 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 से सबार के समस्या गहन है केहन समस्याओ काहल कहरा ही में ही मिलता है अरिपुतमर वो पर तुम्हारा नी वन में स्वर बहुत दूर तक जाता है और आपकी प्रसव पीडा जिसे एक भारत का स्वर बनना है उसके जनम पर पीडा का एक स्वर नहीं निकलेगा मेरे मुक्सरी पुतमर नहीं निकलेगा आप मेरे साथ आए आए सबाली मारा नी एसे पकड़िए दोरो हाथों से पकड़िए सबाली एसे पड़िए को बेक्ड़ टुझ टॉख टॉग्ध टॉ टॉरू झाल बॉग मरना तो तुम्हे है सोच रहा हूँ देश बख बन कर मरोगे या देश द्रोई मेरा नाम रिपु दमन है शत्रोव का दमन करता हूँ मैं अपनों का नहीं अमात्य आपकी परिभाशा में जो देश द्रोई है मेरी समझ में वो देश भक्त समझ मेरा वो झाल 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 प्युर्लाप चर पुपर फो जो तो. अनुसुया कही निकटी है टूटा उसे अनुसुया कि अनुसुया काईप अघण अजया आएउजद ऑर श्रिलिए आमेए। अग्लीन इसाओ भी ऑम है स्थाओ फञ्ट आप neoftर प्रेश इसते कि प्यों आप से डित खूँ पीट से घुए कि अबर्द है इम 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 इमसफे नहीं आई खूँ है खब लाि बे कि हाज गऑ state हम खेबाद घुह यह अज जए सकती घाल यह अजह वह अजए हाह प्रूब झाल आगा Пगजन में जया हो? कि अ झाल स।टा बीछा करें जया debeष हिए इड्स अलोगि dir कि तोरी верा खप खब ओ कर दो कर दो फ झाल झाल कि अर शुत रताए वर्ड़र काल लड़्र कुपर मैँ कि रहने में झाल पाल झाल यह नहेंखा नहेंखा हु जह अो मेजने फड़ कितायं है. हुआ जह आ आखँए ! हाज हुआ ह happens ऩखर दो खर ब्ण Опर माँड़ है जख फीर क lados कंछ What the hell is Алекс वाम कर दो एक लेक साइडों एक लेक साइडों एक लेक सिर क लेक सुझ एक साइडों झाल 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 हरो डूड़ा मत्या कहीं नहीं मिली मुझ तक मेरी हार की सूचना पहुचाने वाले को मैं जीवत नहीं छोड़ता अब तुम पर है मुझ तक जीत की सूचना पहुचाओगे यहार की तूड़ा झाल अाल अनसली अनसली कर दो पत्थर भी कामाल की चीज है ना कभी रास्ते में रुकावट बनता है तो कभी रास्ते की रुकावट हटा देता है कर दो कर दो कर दो कर दो थे ख्याल आख इज इसन में आख ए लिए सकर भाएएब मैं आख वाएब एट मुझें आख एगा मैं आख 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 एऴ आख। हुआ हुआ हुआ.... हुआ हुआ.... हुआ.... स्वाकट है तक्ष्य शिला कुमारी इस स्वाप मेंको दिखाकर तुने मेरे भाई को चला उस अपन का जन्म हो गया परन्तु जिस अपन को दिखाकर तुमने पौरो राष्ट्र की आखे बंद कर देनी चाही उस अपन को आज मैं समाप्त कर दूगा उस जपन कर दोग से क्या कर देनी पुछ कर दो कुछ मैं सिल्म हमा भाई कि घ्यष्ट्र अपनبة हूष्ड प्ला बाई अपनश अपन्छों मैं समाप्त्र के दुमने ऐनी उनी हुछ घपको जो मैं समापनी है झापको दुमन needs your having wind जुए एफ औि एब प्स्त प्स्ath कboys गुडते हैं छोला कि लाफ खाज़ जो सकार कि लाफ भाफ जोला कि कार दोला कि यूला बाफ जोला कि अर बाफ जो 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 हुआ है. दो इप पों मो पॉती लिए... का विए यज mega कै येक लिए... क्वें, मुली मिं उखतकी कैम येड़ी हो ओने इप भी झाल कर दो कर दो कर दो कर दो आज नहीं बचपाओं की अनुसुया आज नहीं प्रेम की बेड़ी मेरे भाई के पैरों में बांद कर तुमने उसे अविश्वाश के गत में दिकेल दिया आज तुम और तुमारी संतान इसी उचाई से जहलम की कर्द में जाएगी जिक कैसी परिख्या है मा तुम ही ने मुझे अपने दिखाया था ना कि मेरी संतान लौप पुरुश होगी इस संसार का इतिहास बदल देगी क्या इतिहास बदलने वाले का नाम इतिहास बन कर रह जाएगा नहीं मा ये मेरे पुत्र का अंत नहीं है जिसे भारत का रक्षक बनना है वो एक द्रोही और कायर की मृत्यों नहीं मरेगा यदि मेरे स्वपन में तनीक भी सत्य है यदि इससे भारत का रक्षक बनना है तो ये इसका अंत नहीं हो सकता इससे जीवित रहना होगा इससे जीवित रहना होगा मा इससे जीवित रहना होगा मा झाल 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 मैं कैसे उसका भाक्षन होने देती झाल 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 स्ट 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 झाल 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 प्रूस maiorう झाल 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 प्रिथा आ गए आप आपका तक्षिला का प्रवास कैसा रहा आ रहे हो आपके वस्ति पर रक्त प्रिता मैं यहां से तुरंद निकलना होगा तुम हस्ति को भी उठा लो परंतु आरे बताये तो सही हुआ क्या है और यह बालक कौन है यह बालक पौरो का भविश्य है और महराज ममनी का पुत्र परंतु आप इसे यहां क्यों लाएं क्योंकि इसकी रक्षा करना मेरा कर्तवे है और मैं अपने कर्तवे का पालन करूंगा बालन कर्तवे है और अमात ये शिवतत को लगता है कि ये शिश्यू भी मर चुका है प्रिथा आमात ये शिवतत के सेवक यहां आते ही होंगे हम यहां से तुरुद निकलना होगा निकलना होगा? प्रिथा मेरे लिए ये बहुत सरल है कि मैं शिश्यू को आमात ये के हाथ वस्वाप दूँ इसकी हत्या करूँ और वरुसकार लूँ सुचो प्रिथा क्या जीवन भर मुझे आधर से देख सकोगी तु क्या मैं अपने पुत्रहस्ती को देश प्रेम स्वामी भक्ती सिखा पाऊंगा? प्रिथा तलवार दस्यू के हाथ में भी होती है और सैनिक के हाथ में भी सैनिक तलवार उठाता है रक्षन के लिए भक्षन के लिए नहीं बताओ प्रिथा एक सैनिक के रूप में दस्यू का सामना कर पाऊगी सारा जीवन निर्णा है तुम पर है गुल्डो आसे भाग्या कायर अब तुम नहीं बचोगे रिपुदमन पॉरव राष्टे से बहा जाने वाले समी मारगों पर और तुकल सी बना दो चेलम के किनारे को छावनी बना डालो जिपु यहां से बच के नहीं जाना चाहिए जाओ जाओ तुम जाओ मैप अनुमती पत्र लेके आता हूँ जाओ भी घरो हार ओर फेल्चाओ फोटे कर दो कर दो! और यू झाल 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 कि अई है भी अढम है आपक बितलत जाग कर दो एक दो अगो कि यह मैं दो आगा दोगगे तीज़ किमा बंगे थाव इंदलन है तुन्छा आपके तुक्रों कि यह थे थे पाल आपके ताके दोलिए दोल्ड़ कि उखे हुँड़ कि यह दूल आपके पमेद कि इस दोल्स कुछ भी संग्दित प्रती थो तो सूचना देना एक द्रोही को धूंड रहे हम यदि अपर आधी अभी तक नहीं निकला होगा तो निकल भी नहीं पाएगा श्रीमान यह आज की अंतिम नोका थी मैं तुम्हे नहीं छोड़ूंगा रे बूदामान सबसे पहले हमें शिशों को सुरक्षित स्थान पर पहुचाना होगा अरे जहाज को क्यों रोका जा रहा है जहाज को क्यों रोका जा रहा है जहाज को रोका जा रहा है जहाज को रोका जा रहा है विटा, आरियो, समर्जिंग सेनिको के साथ आरा है, क्या, आओ, जल्दी, यहां बैठ जाओ, प्रिथा, आरियो, प्रिथा, यहां छिपके बैठी रहना, किसी भी हाल में यहां से बाहर मत निकल, समालो इसे, बच्चों की रोने की आवाज, उनका ध्यान हमारी तरफ खीच सकती है, मैंने आउशरी चटा देता हूँ, सोते रहेंगे, सुरक्षित रहे आरियो, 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 आरि जो करेंख अ homicide। प्रेपुटहमान! प्रेपुटहमान! 파र्डप! ले पुदा मार्ट! हम जानते हैं, तो मिसी नौका पर हो! आपका तो एक ही पुत्र था, फेर ये दूसरा... सबसे नाइ! ले पुदा मन बहार आओ! हम जानते हैं, तो मिसी नौका पर हो! सामने आओ! अन्य था अपने परिवार के नाश के लिए तुम स्वया मुद्तरदाई हो गए! याँड! तो यहाँ चिपी है, भाविश्री! मेरी पुकार रिपुदा मन तो सुन नहीं रहा! हो सकता है आपके चीक सुन ले! अरे! आपका तो एक ही पुत्र था! फिर यह दूसरा कबूतर पकड़ने आया था! मोर हाथ लग गया! समर सिंग नहीं! समर सिंग नहीं! समर सिंग! समर सिंग! समर सिंग छोड़ो! समर सिंग! अब तो तुम्हें बहार! आना ही होगा रिपुदामान! समर सिंग! समर सिंग! अर्यो! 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 जब अबात एक हो तुम्हारे साथ साथ इस साधे भरत वंशी का सर भेड दूँगा तो दोरी प्रसनेता हो गियुने झाल झाल क्मिल किल मैं तुर्स करने फिरसा हम चाते कर फिरसा पिरसार लाल उझे इख धidade पय उजझा इख इख इव इख कि उर इख कि is झाल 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 दस्यू जानते हैं उन्हें क्या करना है और शेश नौका छोड़ कर निकल जाएं धन्यवाद प्राण हधेली पर लेकर एक सेनिक ही लड़ सकता है तुमे पौरव सेनिकों फिर भी पौरव सेनिकों की विरुध लड़ रहे थे और क्यूं वो तुम्हारे परिवार को समाप्त कर देना चाहते थे तुमने अपने ही देश से द्रोह किया है परिणाम स्वेम भुक्तो देश द्रोह विद्रों में अंतरों पाए अमाति शिवतत ने महरानी अंसुए की चान लिए और मैंने विद्रोह किया कि आपकी नजर में ये देश द्रोह है अब अपने साथ ले चली अजिया था मेरी ये भालक शिवतत तुन्हे माज़ा लेगा आपकी अपने साथ ले चली इन बच्चों की सुरक्षा के लिए अजिया नाम क्या है तुम्हारा सच्चन सच्चन सेंग सच्चन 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 सच्च Perhaps झांद सच्चन सच्चन पार कर दोकाल, कर दो कर दें कर दोप्राव कर दो कि आयर कर दोका दो कर दोकाल देख लो तक्षे शिला वासियो तक्षे शिला की बेटी ने अमारी मात्र भूमिक के अपमान का प्रतिशोध लिया आज गोई पगडी उसका जुका हुआ सर उठा नहीं सकती हमारी आखो में आखे डाल कर देखो अधरिष्टे डालो हम पर शमा महराज शमा अधरिष्टे टालो हम पर अधरिष्टे उठाओ अधरिष्टे चुकाओके तो अपमान का प्रतिशोध कैसे लोके सब देखो हमारी ओर यह अपमान केवल राजा बमनी का नहीं पूरे पौरव राष्ट्र का है देखो इस अपमान को ताकि जब तक इस अपमान का प्रतिशोध ना मिले किसी के रिदय को शान्ती ना मिले अनुसुया ने एक बात कही थी मूर्क अथूर्थ दोनों का साथ हानी का रखोता है हमारे अनुसार मूर्क का साथ हानी करता है और व्यापार में थूर्थ का साथ प्रगती तुमने शिवदर्श्री को एक प्रस्थाव दिया था सोच का दायरा बढ़ाएंगे तो ताकित का दायरा अपने आप पढ़ जाता है अगर हम तुमसे हाथ मिलाएंगे तो तुम फारस से कारिकर लाकर यहाँ पॉरवराष्ट्र में कारखने लगाऊगे पॉरवराष्ट्र को इतना बढ़ा करोगे कि तक शिलाक का अस्तितु समाब तो जाएगा सोच का दायरा बढ़ा लिया डरायस हमे तुम्हारा वप्रस्ताव स्वीकार है वोलो बदले में तुम क्या चाहते हो पीट्ना चाहता पीट्ना चाहते हो जजा जब एकार्ण वाइन वही कि एो प्रें। ये लजनुलन का फर शी टेस्टवल फारस में रस्म है साजेदारी की शुरुआ जाम सांजा करने से करते है आज से हम साजेदार हुए हजूर तेजारत के मुनाफे मेबी और सेयासत के नकसान मेबी तेजार्च शुरुआ तेजार्च जाम साजेदा तेजार्च कौन है ये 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 समर सिंग की बहन है मात्य है समर सिंग दस्यों से लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए कि नाम क्या है तुम्हारा कादी का समर मेरा विश्वास पात्र था उसने प्राण दिये है मेरे लिए और मैं वचन देता हूँ कि उसके परिवार को कभी कोई कश्ट नहीं होने दूगा और आज के बाद तुम पॉर्वराज परिवार की उत्रदायत हो और तुम्हारे परिवार को कभी धन और अन की कमी अनपव नहीं होने दूगा मेरा परिवार मेरा भाई ही था आमाते सब कुछ था वो मेरे लिए जिसका सब कुछ छीन गया उसे अनधन से क्या मो मेरा भाई दस्यों से लड़ाई में मारा गया मुझे बस नयाय चाहिए बाते जिन दस्यों ने आपके फिश्वास पात्र की हत्या की क्या आप उन्हें दड़ नहीं देंगे आप आप जो कहेंगे वो मैं करूँगी पर आपको मेरे भाई की हत्या का प्रतिशोत दस्यों से लेना ही होगा दस्यों ने समर सिंग की हत्या की और समर सिंग रिपुतमन के पीछे दा तो रिपुतमन का है इस वक्त प्रत्त्त कर दो कि अटन है। बहुत जल्द ही तुम्हारी मात्रभूमी हम फार्सियों के तलवे चाटेगी दो बाते मेरा क्रोच चगा देती है फेकी हुई ठाली और माँ पे खाली अपना घर छोड़ने से पूर्वाप ने कहा था तलवार एक दस्यू के हाथ में और एक सैने के हाथ में भी होती है तो क्या एक सैने का अपना कर्दवे पूर्ण करने के लिए अब दस्यू बन जाएगा सैने का धर्म निभाने के लिए ही दस्यू में शरण लिए है पुरो का भविश्य मेरा उत्तरदायत हुए और पुरू को उसका अधिकार अवश्य मेलेगा मैं एक पिता से बात करना चाहती हूँ और आप एक सैने के उत्तरदायत उसे भार ही नहीं हा रहे मैं पुरू की नहीं अपने पुत्र हस्ती की भवश्य की बात करे हूँ आज़ा मेरे बच्चा एक पती के लक्ष के लिए इस पत्नी को उसका हर बलिदान स्विकार है परन्तु एक पिता के बलिदान के कारण पुत्र का जीवन लक्ष भंग हो जाए ऐसा इस माता को स्विकार नहीं तब हरत का रक्षक बनना पुरू की नियती है और हस्ती का भवश्य पुरू की नियती से जुड़ा हुआ है तुम समझती क्यों नहीं है हस्ती को वो सम्मान मिलेगा हस्ती वो बनेगा जो मैं राजा बमनी के लिए था हस्ती पुरू का दाया हाथ बनेगा उसकी ढाल बनेगा वो पुरू की ढाल होगा पुरू की नियती से जुड़ा होगा पुरू का दाया हाथ होगा तो हमारे पुत्र हस्ती का क्या दस्यों के बीच पलकर क्या भविश्य होगा हमारे पुत्र का सुचाए आपने पुरू की वास्त्विक्ता किसी के सामने कभी नहीं आनी चाहिए पुरू का सत्य किसी के समक्ष नहीं आएगा परन्तु एक माँ चाहा कर भी इस बालक को वो ममता नहीं दे पाएगी जिसके कारण उसके पुत्र को दस्यों समाज में पलना पड़ेगा झाल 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 प्रू आज दसियों के बीच बल रहा था और पौरव राष्ट्र में समय बदल रहा था डरायस और बमनी के समझाथे ने अनसुया के अखंड भारत के स्वपन को तोड़ दिया एक फारस अब पौरव राष्ट्र में भी बसने लगा था फारसियों का सामान धीरे धीरे भारतिय वस्तूओं का स्थान लेने लगा कल तक जो व्यापारी थे वो अब अधिकारी बन रहे थे अब व्यापार का आधार विश्वास की चमक नहीं सिखों की खनक हो गई थे भारत की संपत्ती मेरी धारा से होकर फारस की ओर जा रही थी शिवदत को ये डर था कि कोई और अनसुया बमनी की विचार धारा ना बदल दे इसलिए शिवदत ने बमनी की शादी अपने विश्वास पात्र समर सिंग की बहन कदिका से करवा दी थी समय बीटता गया तिजारत करने आया डरायस फारस पर हुकूमत करने लोट रहा था और भारत जीतने का अपना सपना ओलम्पिया मनसूबा बना कर आलेक्जैंडर के दिल में भर रही थी उसे मुकदर का सिकंदर बना रही थी और मेरा बेटा जिसे सिकंदर का मुकदर बदलना था मेरी धारा चीरते हुए आगे बढ़ रहा था पुडू सुरक्षा कड़ी है एक साथ आक्रमन करेंगे तो विजे हमारी होगी हाथी पर एक और से आक्रमन करने जाओ तो सिय भी मात खा जाते हैं एक साथ आक्रमन करेंगे तो पकड़े भी एक साथ जाएंगे हमें अलग-अलग दिशाओं से आक्रमन करना होगा झाल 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 जा है करे दो दो, तो नहते हैं, लुछेभान, दो टुछेता है ले हो अ उर्म जाननम बारे, Sumt, अर्म जय है, जुछे हैं कर दो Stunden कर दो कर दो को कि मैं खजानी की और बढ़ता हूं कि मेरी छटे इंद्री कहती है कि वह एक जाल है चोटे हो मुझे मत शिखाओ नहीं अश्टी कि मैं प्यूबर स्विंगर अग्यूर्ण करें अभी आख बढ़ने कि मैं आख हुए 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 पकड़े गए दस्यू अगर ये वास्त्विक लूट होती तो तुमारा सरधर से अलग होता दस्यों को आगे कम पीछे स्यादा देखना चाहिए बाबा यदि ये वास्तविक लूट होती तो गर्दन आपकी भी नहीं वस्ती बाबा अबिनन्दन पुरू अगले अभियान में भी दल का नेत्रित तुम ही करोगे पुरू क्यों? मैं क्यों नहीं बाबा? मैं भी तो आपका पुत्र हूँ पुरू से बड़ा भी हूँ कारिय शित्र में बड़ा वो होता है जो दल का नेत्रित्व करना जानता है हस्ती और सुमेर तुम दोनों की वज़े से आज ये कारिया सफल होने जा रहा था इसलिए तुम दोनों को दंड मिलेगा दंड? मैं दशिवरानी का पूत्र हूँ दंड देना मेरा अधिकार है और नेत्रित्व का भी नेत्रित्व करने से पहले दल का सदस्य बना सीखो दल की योजना से हट कर कभी कारिया मत करना ये तो सिर्फ अभ्यास था अगर वास्तों में ऐसा होता तो तुम दोनों को ये भूल बहुत मेंगी परती तुम्हें इत्मी शीक्रता नहीं दिखानी जही थी हसती पर सुमेर वो रठन तो तुम्हे रिये था ना तुम्हारे लिया ही मैं कुछ नहीं जानता तुम्हारी ज़ए से मैं याः बंध आभ़ आँ ये ये पूरु कहा है नहीं जानता पर बहुत सालों से परिशान करते आयो हमें आज तो गुनहा की हद पार कर दी यहीरा तुम्हारे वतन का सबसे कीमती और नायाब हीरा है इतना कीमती के कई मुलकों के शाह तक बिक्चाएं से खरीदने में और यह तुम्हारे शहजादे कनेश की तरफ से तौफा है हमारे फारस के शहनशा डर्रायस के लिए और तुमने मेरे फारूस के रहते इसे चुराने की कोशिश की खत्म कर दो इने रुख जाओ मेरे पास तुम्हारे लिए एक सौदा है वाह अब लुटेरे भी सौदा करने लगे ठीक है पेश कर शैसी होनी चाहिए कि हम ना न कह सके देखो मुझे छोड़ दो मैं दस्चियू रानी का बेटा हूँ बहुत सारा धन ला कर दूँगा तुम्हें लगता है मोत को सामने देख कर दिमा खराब हो गया दोनों का हमारा दिमाग नहीं तुम्हारा समय खराब हो गया है वो आ गया है कौन उजए खराब हो गया बशीक पाक यो कोई बूलाओ सूरज भी एक ही होता है और जब आता है तो लाखो अतारे भाग जाते हैं तुम्हारी तारीफ पुरू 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 पुरस प्रेम से कुछ भी कहूँ कोई अंतर नहीं बढ़ता आज के बाद तुम किसी की पुकार का जवाब नहीं देपाओगे और आप भी और मुझे लगा एक फारसी में अधिक बुद्धी होती है मतलब मतलब कि कि आपका वो अन्मोल रत्न इन दोनों ने चुराय और आप मुझे मारना चाते हैं क्यों? इन दोनों के विरुदाप किस हायता भी की मैंने और आप मुझे मारना चाते हैं इन दोनों के बंदन भी काटे ताकि आप इन्हें दोड़ा दोड़ा कर मारें और एक उद्धरन बना सकें कि दस्यू जो भी करें परंतु एक एक फार्सी से कभी ना बिढ़ें क्योंकि मेरा मानना ये है कि एक फार्सी अधिक बुद्धिमान और शक्ति शाली होता है क्यों? सही कहा ना मैंने देखो मित्र मेरा आप पहले इसे मारो इसे ये मेरा भाई मेरी एक बात नहीं सुनता पुरू क्या ठीक है भाई ये मेरा समझा लो ओ ऐसे इसे छोड़ो इसे मारो इसे भी क्या मारोगे दस्यूरानी का पुत्र है ये वो भी लोता और दस्यूरानी मुझसे बहुत प्रेम करती है तो इसे भी छोड़ दो देखो मित्र कीचड का सौभाव है मेला होना और आप जैसा बुद्धिमान व्यक्ति कीचड में अपने पाओं क्यों उड़ा लेगा और और ये सब्य मेले कुछले दस्यू इनके रख से अपने ये भेंगे फारसी वस्त्र क्यों खराब करना चाहते हैं छोड़िये ने और फारसी तो अधिक बुद्धिमान और शक्ति शाली होते हैं तो लगाई अपनी बुद्धि वैसे अपका वो जो जो रत्न वह अद्भुद मूर्ख ये दोनो तम मूर्ख है दोनों के दोनों जो साहस किया ये रत्न चुराने का अब तो ये वापिस आही चुका है तो वाप ये रख लीजिए और मुझे ये ये दोनों पत्थर वापिस कर दीजिए बस बहुत समय बरबाद कर दिया तुमने मेरा अब तुम्हें तुम्हारी मौत से मिलवाता हूँ आरे ठीक है मार देना पहले ये अपना ये रख न ले लीजिए लेजिया अब अब भागो पूदो चाओ फूदो से अब तुम्हारी मृत्यूते है पुरुक क्या कर रहे हो चलो यहां से भाई ये तो डरा रहा है हमें अरे डरा रहा है शीग्र चलो यहां से जल्दी क्या है सुमेर पहले इसे ये तो बता दे कि मृत्यू और देस्यू के जो उ का स्वर है वो होता कैसा है आज तक कभी सुना नहीं के लुटेरों का भी कोई इमान, कोई मधब होता है देश तो होता है बहुत जल्द ही तुम्हारी मात्र भूमी हम फार्सियों के तलवे चाटेगी दो बाते मेरा क्रोज चगा देती है फेकी हुई थाली और मा पे गाली तो चले यहां से इन्हें साथ लिये बिना नहीं जाओंगा कब आप है यहां से लेकर चले अजे प्युच्टे लेकर वेडिये इन्हें प्रुम्हां से लेकर वेले बुट स्ट्टे लेडिये लेखंग्दे प्रुम्हां से लेग्वाम्ट जब करोंदे चाया क्यों न्यो तो though अ-जंदे करोंदें करोंदे कर दोंदे कर दो Спाह कर दो कर दो तानक्या कर दो कर दो करpoke बन्हें पोड़े चे प्रभ्याप वडिड़े ही प्रणीघे विलिए प्रफ प्रेंगा करेंडें डिल अटुद़। झाल झाल सब्सक्राइज कर दो कि नो कि आपी हमारी लग्षा कर जै कि आपी हमारी लग्षा कर जाना चाहते यह सम्नमें दास्मत्रा आकर फारस लेकर जाना चाहते है अबाने जाना चाते पुरू, चलो यहां से, इनको इनका सबक मिलगा है पुरू, चलो नहीं, अज़ा मत बोलिए, यदि आप लोग हमें चोड़कर चलेगे तो हम सब अपने गर वापस कभी नहीं जा पाएंगे तो चले यहां से, इनने साथ लिये बिना नहीं जाओंगा करपे आप है यहां से लेकर चलेए पुरू, शीगर चलो यहां से, इनसे हमारा कोई संबन नहीं है, हम दस्यू हैं दस्यू हैं इसलिए माल लूटते हैं, मात्र भूमी नहीं वाह, क्या जजबा है आज तक कभी सुना नहीं, के लुटेरों का भी कोई इमान, कोई मजब होता है देश तो होता है तुम और तुम्हारा वतन गुलामी तुम्हारे खून में है और तिमारदारी तुम्हारी आदत इसलिए गुलाम बना कर ले जा रहा हूं इने क्यूंकि इनकी असली जगा वहीं है और रही बात तुम्हारे मात्र भूमी की तो वो एक दिन हम फार्सियों के तलवे चाटेगी और तुम्हारे वतन के लोग हमारी फैकी हुई थाली को कुट्टों की तरह चाटेंगे बहुत बड़ी बूल हो गई तुमसे फारुस दो बाते मेरा क्रोच चखा देती है फैकी हुई थाली और मा पे गाली थेक्टर्ट्ह हम आज दो लो घ einem जड़ार्ट! हेँ ररी भीर्ट्टर्टर्टर्ट हेँ ररी ठाहर आए कि अद़ें कि अदू नुड़ें कर दो कि अदू कर दो मैं लूदें कि अदू अदू आदू यह व अदू अदू कि नौका जब डूग रहा हूँ, तो उसका भोज हलका कर दिया जाता है कि लुग एका युग एका जाता है हो जो बनन आधस जस को है हुर जजा प्हुर जग कर prós कराल जए जह जब भाया है जए तर शुर्बरा किलյा टो किल लो गनकर किल challenge किल थे गो किलागती है किलेगस ए मक Clot किलेऑ始 किल व्हाँ कर具क भाँ थे आहल वना का दोम्रेthis झाल! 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 वो जो जो चाहरा कि अार जाना है। कि pit爹 कि मुथ हैं बाल नहां कि मुथ है तो सुँे कि मॹच हैं अच्छ कि मुथ हैं कि अषड हैं कि अ, थैभ रचमın ए रड़ कि अचल netsu is कर दोचीत शेयान कर पूल माना हमसे भूल हो गई, माना कि इसने हमें बचाया, किन्तु बाद में क्या हुआ, अच्छा भला लूट का माल लेकर हम भाग रहे थे, कि अचानक इसके दस्यूमन में देश भक्ती की आत्मा जाग उठी, उन दासों को बचाने के लिए सारा जहाज तोड़ दिया इसने, पूछे हस्ती से, हस्ती बताओ, हाँ हाँ, पूरू ने साला खेल भी गाड़ दिया, जहाज गया, माल गया, और हम हमारे प्राणों पर बन वो अनमोल रत्न, वो भी पानी में फिक दिया इसने, सिर्फ उन दासों को बचाने के लिए सुमेर तुम्हे इस बात से दूख है कि मैंने उन दासों के पराण बचा है यह इस बात का कि तुम अब तक जीवित कैसे हो बात को पल्टो मत पुरू वो दास लगते क्या हमारे अगर फार्सियों ने लेके जा रहे थे तो ले जाने देते ना अवश्य ले जाने देता यदि अपनी इच्छा से जा रहे होते तो अच्छा तो जुन्हे हम लूटते हैं क्या वो अपनी इच्छा से लूटते हैं हम माल लूटते हैं, अस्ति, प्राण नहीं, फ्वतरंदुता नहीं. दस्युरानी, दंड अपराद करने पर मिलता हैं, परंदु मैंने कोई अपराद नहीं किया. या किसी के प्राणों को बचाना अपराद है या किसी लूट का माल किसी के प्राणों से अधिक में तु है यदि है तो मुझे इस मूर की जान बचाने के लिए और वश्य दन दिया जाए एक तो सोयम भूल की उपासे मुझे दोशी सिद्ध कर रहे हो किदासों की रक्षा करके पुरू ने कोई अपराध नहीं किया परंतु दस्यू नियमों को तोड़ा दस्यू जिस काम के लिए जाते हैं उसे पूर्ण करके लोटते हैं तुमने तुमारा काम अधूरा छोड़ा इसका दंड अवश्य मिलेगा तुम है तुम्हें नदी में से बीस मचलियां पकड़ी होंगी लेके बिना जाल के बिना काटे के केवल अपने हाथों से ताके तुम्हें इस बात का अनुभव हो कि जब हाथ में आया शिकार छूटता है तब कितना कश्ट होता है परन्तु हाथ तीस जाल चालिस पच्चास और दंड पुरा होने पर ही भोजन मिलेगा इन सब को यहां लाने का क्या अर्थ है पुरू? अर्थ है बाबा वो लोग सामान्या है लस्यों गया सैनिक नहीं और आपने एक तो सिखाया है ना कि रक्षा अधुरी नहीं की जाती परन्तु पुरू पुरू ने ठीक या सज्जन सिंग स्मरण रहे पचास मचलिया केवल हाथ हों से हाँ हाँ मैं सोयम निगरानी रखूंगा कि यह कोई छल ना करे और मैं यह मिश्चित करूँगा कि अपना दंड पूरा भुगता है पुरू कोई भी काम अधूरा नहीं चोड़ता है अस्ति महानंदनी जी आपका कोटी कोटी धन्यवाद हम सदैब आपके आभारी रहेंगे यह तो हमारा कर्तव यह था महानंदनी जी एक आग्रह और करना चाहता हूं क्रप्या करके हमें शेक्र अतशेक्र हमारे घर भिजवा दीचि आपका बहुत उपकार होगा खके होंगे भोजन करके विश्राम कीजे हम जल्द ही आपकी जाने का प्रबंद करते हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप हास हो रहा है कोई संकट आने को है पानी में पत्थर फैंको तो लहरे बहुत दूर तक जाती है प्रबंद करते हैं वो अपने कक्ष में है सीख गए हो तुम कभी सोचा नहीं था कि कोई भारतिय व्यक्ति फार्सी वस्तर बना पाएगा इन्हें पहन कर वक्तित्व संपूर्ण लगता है एक कमी शेश एक निश्क जिसे मैं पूरा कर देती हूँ मा आप कब समझेंगी यह फार्सी वस्तर है इन पर यह भारतिय शिंगार शोभा नहीं देता फार्सी वस्तर है तो क्या हुआ मेरा पुत्र तो भारती है ना समय के साथ परिवर्तन होना चाहिए मा जैसे भी हमारी परमपराएं बहुत पुरानी हो चुकी है यह परमपरा नहीं संसकार है परमपराएं तो व्रिक्ष की पत्तियों की तरह होती है कनिश्क बदलती है परंतो संसकार व्रिक्ष की जड़े होती है उन्हें छोड़ा तो अपनी भूमी से दूर हो जाओगे हम लोगों की समस्या यही है मा हम संस्कारों को अपनी बेडियां मना कर रख लेते हैं आंग खोल कर यह नहीं देखते कि संसार जा कहा रहा है पिशली बार जब मैं फारस के आ तो मैंने एक बात जान ली कि वो फारसी हमसे कितना आगे है और हम कितना पीछे जो बीच जाता है उसी का राग अलापते रहते हैं पर वो लोग वो लोग अपने आने वाले कल के बारे में सोचते हैं कहां से कहां पहुँचके हैं वो लोग जहां तक हम जाने की सोच भी नहीं सकते तो तुमने वहाँ तक पहुँशने का क्या मार्प सोचा है कनिश्क मित्रता व्यक्ती मित्र बने तो व्यभार बढ़ता है व्यभार से व्यपार बढ़ता है और व्यपार से सामराज्य का विस्तार और मैंने मित्रता बढ़ाने के लिए फारुस के हाथ शाडरायस के लिए एक रत्न भेजा है मा हुजूर कनेश्क तुम तुम्हें तो इस समय शाडरायस की सभा में होना चाहिए हमारे भेजेगे रत्न के साथ सफर पर निकले जोरूर थे हुजूर पर सफर पूरा नहो सका जब तक मचलिया नहीं पकड़ोगे खोजन नहीं मिलेगा अभी तक एच भी मचली नहीं पकड़ी तुमसे नहीं हो पाएगा बाबा ने कुछ कहा क्या कहा है वो दासो को छोड़ने पौरा वराश्च चुगे अब कैसे पकड़िया मचली एसे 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 पुरू अब तुम्हें पचास मचलिया पकरनी पड़ेंगे बहुत मज़ा एगा चोटे बाई को दंड मिलने पर बड़े बाई प्रसन नहीं होते विच्छू भी छोटा ही होता है पर अंतों दर्द बहुत देता है भाई मेरा वह मतलब मैं हर बार प्रयास करता हूँ कि सुमेर का विश्वास पासको और तुम हर बार कोई न कोई गड़बड कर देता हो जिस मूर को अपने आप पर विश्वास नहीं तब उसका विश्वास पात पेना चाहते हो तिसे तो मूर कह रहे हो ना पूर वो दस्यू राज का पुत्र है कल दस्यू राज बनेगा अगर उसका विश्वास पात्र रहा तो अवश्य उसका सेनापती बनुगा उसका सेनापती बनना चाहते हैं याप जो एक सेनिक बनने के होगे नहीं क्यों राजा बनोगे तुम्हें आके बुरू तुम्हें अपनी सीमा ग्यात हो या ना हो मुझे है राजा बनने के लिए राजा का पुत्र होना अवश्यक है ऐसा किसने कहा राजा जरम से नहीं कर्म से बनता है बुरू वन में चाहें कितने भी पशु आजाएं राजा सी ही बनता है बस यही अंतर है पशु वर मनुष्य में सोच का सोच जो सच बनकर सामने खड़ी हो जाए तुम्हें जो सोचना है सोचो पुरो मेरा सच यह है कि मैं सेनावती बनके प्रसन हो अब मेरे रास्ते में मत आना ठीक है नहीं अवा बीच में बारे कि शर्टे परे कि शर्टे परिसा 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 सेनापती बना है के नहीं कि तुम हरवार ये सब क्रीच करते हो पुरू तुम नहीं समझोगे बार्याओ बार्याओ रख चमा युवराज, भूल हो गई अब तुम जानोगे कि युवराज के समक्ष भूल कर भी भूल नहीं होनी चाहिए कनिश्क, कनिश्क, कनिश्क मा आप बीच में मत आये इन तुछ लोगों को बताना वश्यक है कि राज घराने के साथ किस तरह का व्यभार किया जाता है क्या क्या व्यपीरणे के समक्राष किस तरह क Maple पोग, क्याम, कुपो, भूल नहागा कर दो कर दो कर दो कि अपदान है सत्य बनकर सामने आती है इसलिए दंडू से दो जो सोच समझ कर अपराद करे प्रजा हैं आप हमारी और कनेश्क हमारा पुत्र अपने होने वाले महराज को समा कर दे हैं होने वाले राजा नहीं महराज बहुत अंतर है आप में और यह उराज में विश्वास कीजिए ऐसा कुरूर कभी राजा बने ही नहीं सकता तुमने सुना और समझा नहीं वस्तरकार हमने कहा दंड उसे देना चाहिए जो सोच समझ कर चोट पहुचा है और तुमने यह राज का आप मान करके हमारे निरने को ललका रहा हमारे एहम पर चोट की सोच समझ कर अब तुमे से दंड दे सकते हो गणेशक कि अ उन्यूफ। कि इस द्रोइको क्या मारा, क्या माई हो रहा राज्जा के बाहर भिखवा दो क्या माई हो रहा रहे के हास्ती, अब तक तो आ जाना चाहिए था उसे मा, मा, आज नहीं छोड़ों को तो बहुत प्रसंद हो दा तो परो, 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 छोड़ मेरे बैटी को, छोड़! परो, परो, तो क्या हुआ? मा अज पुझा फारसे बात वातों सब्रभादा था मा? इसे हमने तलवार उनके आथ में देदी और और कागी पुझा माँ दालो माँ तुने मिरे बेटे को मानने करे तरवा दी? तुने मेरे परो, तुन्ही की होगिया, परो! पुरू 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 बुरो नियू मर जांगों किया करें! बुरो! कवआ глаз में! चोपता क 1946 के प्रहार करते हैं अपने भाइपाथ! फोर में! हां tree... मेरे हाथ और जीवा मेली करवाता है मारते मारते मैं ठक गई लेकिन तू मार खाते खाते नहीं ठका मार खाता हूँ क्योंकि पूरी मिलती है अस्ती को तुमारा प्यार पुरा मिलता है मा तुम मार तो पूरी मही खाऊंगा क्या? मगर हम ऐसा कैसी कर सकते है? यह अनुचित है उचित यह अनुचित यह परिसित्या निश्चित करती है सजन सिंग और परिसित्या कह रही है कि इस समय ऐसा करना ही अनिवार यह है पर उन्त यह चल है महराज? नहीं यही समस्या का हल है मान अन्दरी दस्यू महराज को आप ही समझाईए न कि आपने उन सब को घर पहुचाने का वचन दिया है मैं दस्यू के मुख्या हूं सजन सिंग दासों के नहीं और तुम एक दस्यू सेनापती हो अगर रानी का आदेश मानना है तो शस्त्र सामने है नहीं मैंने कभी किसी निर्दोश और नियत्य की प्राण नहीं लिए यह अधर्म है अधर्म है यह जितना मैंने जाना है एक सेनापती का धर्म केवल आज्या का पालन करना है को तो आज अफंख अग्राण करौ नहीं कुमक करना है तुमक करना है कि कुमक की आपولश चल्षणरण भाव हो बिदेश्ट जाज्या का यह tanto गयते है इल रहा हम बुमक भाव अतीधी सत्कार हो चुका अब इसी समय उन्हीं विदा करो अरे जब तक मश्लिया नहीं पकड़ोगे भोजन नहीं मेलेगा वो रत निडु बाया था ना अब भुख तो अगर मैं भुखा रहा तो तुम भी भुखे रहोगे क्योंकि तुम्हें मेरी निग्रानी करनी है अरे तु तु जल्ली मश्लिय पकड़ो ना अस्ती बोलो ना उसको पुरो जल्ली मश्लिया पकड़ो ना उनको पकड़नी के लिए भी भोजन लगेगा लाची हुआँ हुआँ सुना है मा ने तुम्हें अनोखा दन दिया सोचा मैं भी आके सीख लूँ बिना जाल की मचलिया कैसे पकड़ते हैं अरे ये क्या हभी तक एट भी मचली नहीं पकड़ी महां अंदस्यु पुरू रिक्थात अरे मचलिया थी कहां लाची तो अब तो है पकड़ लो लाची अगर तुमने इसकी सहायता की तो मा से तुमें भी दंड मिलेगा मैं इसकी सहायता नहीं कर रही हूँ भाई मैं तो बस चुनाती दे रही हूँ हाँ पकड़ो अब तक तो बहाना था ना की मचलिया नहीं है अब पकड़ के दिखाएए खाली हाथ चुनाती रही तुमसे नहीं हो पाएगा औीफे को बस। धुमसे को फिने प्योंअispers़ औाल रहीं हाำ वाल झाड़ एज वज़ और बस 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 पुरू पचास पूरी हो गई बाकी किसके लिए तुम्हारे लिए चुनोधी में कभी हारता नहीं और उपकार सुई कारता नहीं हारना तो मैंने भी नहीं सिखा बोल के तो देखो तुम पानी में अपनी सास कितनी देड़ तक रोक सकती हो हुआ हुआ आप पुरू के पिता हैं ना हम बता नहीं सकते कि हम लोग पुरू के कितने अधिक आभारी है उसने अपने प्राणों पर खेलकर हम सब की रक्षा की है हम सबने तो सप्ने में भी नहीं सोचा था कि हम लोग कभी अपने घर वापस जा पाएंगे और उससे भी अधिक आभारी हम आपके क्योंकि एक बेटे में संसकार उसके माता पिता से ही तो आते हैं आपने ही पुरु को सिखाया होगा ना कि दूसरों के प्राणों की रक्षा कैसे करते हैं प्रतिभा शाली हो हम लोग शिल्पकार हैं इसलिए तो फार्सी हमें लेकर जा रहे थे ये खिलोना तुम किस के लिए बना रहे हो ये खिलोना मैं अपने होने वाली संतान के लिए बना रहा हूँ वो मेरी पत्नी गर्वती है ना बाबा ने कुछ कहा क्या काहा है वो वो दासो को छोड़ने पौरवराश्ट चुगया है अकेले तुम उनके साथ क्यों नहीं कहया अस्ति किस और गए है वो उत्तरदिशा की और उत्तरदिशा की और ये खिलोना मेरे पौरू को दे दीजेगा पहले ये खिलोना मैं उसे देना चाहता था जो संतान इस संसार में आने वाली है किन्तो अब ये मैं उसे देना चाहता हूं जिसके कारण से आज हम सब जीवे थे सज्ज रहना सुर्यास्त के परशाद आज हम परोरास्ट के तरफ प्रस्थान करेंगे माना दनी आपकी आग्या का पालन होगा रंतु सुर्यास्त के पश्चाद क्योंकि ये काम करते हुए मैं दूसरों से तो क्या अपनी परचाई से भी दृष्ची नहीं मिला सकूँगा नहीं मिला सकूँगा तैयार यहां यहां पानी में सांस रोकने का क्या तुक है तो खेल आची तुम पहले पानी में कूदो फिर बताऊंगा वाह पुरू तो तुम पानी में बोलोगे और मैं सुनूंगी सच में सुमेर ना ठीक करता है बुद्धी और तुमारा 36 काकड़ा है तुम बोलने से पहले सोचते नहीं क्या तुमें सुमेर ने ये नहीं बताया कि सोचता तो मैं करने से पहले भी नहीं तुमेर नहीं सुमेर नहीं यह बतने हैं झाल झाल देखा काई लीना चुनाथी पूरी अगर खीशता नहीं तो डूब जाती अच्छा अगर ऐसा है तो फिर से चुनाथी देखर देखो ठीक है लाओ वापिस दो इसे क्यों? चुनाथी के साथ इसे जीता है इसे मैं वापिस नहीं करूँगी पुरू ये तो वही है ना? हाँ ये वही है जो तुम्हारे उस बुद्दू भाई को चाहिए था फिर मैंने सोचा के क्यों ना ये सबसे बुद्दू लड़की को दिया जाए रतना अमोलिया होते है और अनमोल अपनों को देते है धन्यवाद पुरू पुरू कर दो कर दो उन दस्यों को दंड वश्य मिलना जाहिए पिताश्री हाँ हुजूर उन्होंने आपका समान तो लुटा ही और साथ साथ हम फार्सियों का जहाज भी डुबा दिया कितना नुपसान हुआ हमारा जानते हैं तुम्हें हान ही हुई है और अव राष्टर में पारुस को उस जहाज जैसे दो जहाज भेट दिये जाए अमात्या नहीं नहीं हजूर एक जहाज का नुकसाम से क्या फरक पड़ता है हमारे रिष्टे बहुत गहरे जिन से संबंध पालने हो बंबनी उनके मन में कोई मलाल नहीं पलने देता शीग रही दो जहाज बनाकर फारुस को सौपे जाए हमात्याँ वैसे क्या कुछ और विथा उस जहाज में नहीं बस यही कुछ वस्त्रों और मसाले उसका भी दुगना करके फारुस को सौप दिया जाए और हाँ उन दस्यों का शीग रपता लगाओ हमने पिताश्य को उन दासों के विशे में क्यों नहीं बताया जो बात राजा को ना भाए उस तक नहीं पहुँचनी चाहिए कनिश्क और यही राजलीती है और उन लोगों का क्या जिन्नोंने युवराज को क्रोध दिलाया है मुझे वो दस्यों हर हाल में चाहिए और मैं उसे स्वेम खो जूँगा पर उसने मुझे बताया कि दस्यों उन दासों को साथ ले गए अर्थाथ कहाने कोई नया मोड ले रही है और मुझे पूरा विश्वास है कि ये मोड उन्हें पौरो राष्टर ले आएगा बाबा अपर समय कहा जारे है बाबा इन्हें इनके लक्ष तक पहुचाने के लिए पौरो राष्टर मैं भी आपके साथ चलता हूँ इस बहाने मैं भी पौरो राष्टर घुम लूँगा मैं बस अभी अपना सामान लेकर आए अस्ति तुम मेरे साथ महीं जाओगे क्यों बाबा क्योंकि तुम इसके लिए तैयार नहीं हो और जब तैयार हो जाओगे तो मैं तुम्हें खुद ले जाओगा परन्तु मेरे स्तान पर पुरु होता तब भी आपका यही उत्तर होता नहीं ना पुरु को आप अवश्चे अपने साथ लेकी जाते हैं आपको तो सदेव यही लगता है कि पुरु मुझसे श्रेष्ट है बोलिये बाबा अगर पुरु मेरे स्तान पर होता तब भी आप यही करते हैं तुमारे स्तान पर अगर पुरु होता न तो पिता के निरने पर यूँ प्रश्न ना उठा था पर रही बात बड़े और छोटे की तो मैंने तुम दोनों में कभी कोई फर्क नहीं किया तुम दोनों मेरी भुजाएं हो तुम में से कोई दुर्बल या कोई कम नहीं आशा करता हूँ कि बात तुम्हें समझा गई होगी जीदा पानी में फेख दिला और सब के सब देखते रहे वा पुरू तुम तो बड़े बादुर निकले ये बड़ा जहाज था मैं अकेला था अकेला और तल्वार लेकिन वो देखा चड़गा तुमारे दस्क्यों यो राज सब को धराशा ही कर दिया मैंने उसे ये दिखाओगी नहीं क्यों? पानी में सास रोके गोता मैंने लगाया है इसलिए ये केवल मेरा है किसी को नहीं दूँगी सुमेर रह तुम दोनो कहां से आ रहा है तुमारे लिए बेट लेने गई थे बेट मेरे लिए कैसी बेट? वो बड़ी अनमोल और अती सुनर है लाची, वो बेट दिखाओ दिखाओ लाची कुछ भी तो नहीं है भाई पूरो कुछ भी कह रहा है सुमेर ये सतारी है तुमें जूट कह रहे है तुमसे क्या चुपा रही हो लाची? लाची, अपने भाई का वो भेट दो दिखाओ वो क्या है पीट के बिछे? लाची हाथ आगे करो हाथ आगे करो लाची तुमने मुझे मुझे मूर्क बनाया? अरे, नहीं सुमेर, नहीं उसकी तो कोई आवशक्ता नहीं है न? क्या देखा, देखा तुमने अब समझ मैं क्यों मना करता हूं इसके साथ हैने के लिए इसकी संगती अच्छी नहीं है बस यही बात मैं अपने भाई हस्ती को समझाता रहता हूं के अपनी संगती थोड़ा देख कर चुने पर क्या हैना के वो लाची जैसा मुद्धिमान नहीं देखो पुरू तुम हस्ती क्या हुआ दुखी तो ऐसे हो जैसे किसी दस्यू ने लूट लिया हो बात क्या है जसका पिता उस पर विश्वास ना करता उसे दस्यू तो क्या कोई बच्चा भी लूट लेगा बाबा ने कुछ कहा क्या कहा है वो वदासों को छोड़ने पौरव राष्ट गया है अकेले तुम उनके साथ क्यों नहीं गया अस्ती मैं इतना भी मूल्ट नहीं क्योंने अकेले जाने दू परियास किया था मैंने उनका साथ देने का उनको लगता है कि मैं भी सज नहीं उनकी दिरिश्टी में अगर कोई सज है तो वो वस तुम ही हो किस और गया है वो उत्तर दिशा की और उत्तर दिशा की और किस उत्तर दिशब दिशा की और झाल झाल आप रोक क्योंगे और हम लोग यहां शम्शान में क्यों आए हैं? क्याने दो हमें? यह क्या कर रहे हो आप लोग? ऐसे क्यों बंद रखा है हमें? आखिर क्या प्राद किया है हम लोग ने? बंद अवड़ में मौन क्यों आवड़ क्या है है? हमें छोड़ दीजे आप तो पुरू के पिता हैं जिसमें हम सब के प्राडो की रक्षा की अब हमें क्या मारना चाहते है हमसे कोई भूल हो गई क्या इसे शांती से पीलो मैं नहीं चाहता कि तुम में से किसी को भी थोड़ी भी पीड़ा हो नहीं हमसाब बच केजिए हम सब के परिवार नस्ट हो जाएंगे हमें चोड़ दीजे मैंने कहा शांती से पीलो चोड़ दीजे मैंने कहा शांती से बाबा पूरू के साथ ऐसा वेवार? तो बता दीजे उसे सत्य क्या है बता दीजे उसे कि वो हमारा पुत्र नहीं है बता दीजे उसे कि उसकी मा मर चुकी है एक ओर पूरू ने खोया अपना अस्तित्व दूसरी ओर सिकंदर निकला है बनाने अपना अस्तित्व सिकंदर अपना मुकदर अपने खून से नहीं दूसरों के खून से लिखता है बुरुत तुम यहां क्या कर रहे हो मैं यह देखने आया हूं कि मेरे बाबा करने क्या जा रहे थे आप तो इन दासों को पौरव राष्टा ले जा रहे थे ना मैंने वही लेकर जा रहा था इस वाती शम्शान में बांध कर कर दो कि एसा मत कीजिए बाबा यह वो सीख नहीं जो आपने मुझे दी है आपने शत्रों का नाश करना सिखा है निर्दोशों की हत्या करना नहीं पुरु मैब इनने लेकर ही जा रहा था अंदकार में कहीं भी प्रवेश करना दस्कियों की कला है इन कलाकारों का भ्यास नहीं यदि आपको इने बचाना होता तो आप दिन का समय चुनते हैं परंतु आपने रात का अंदकार चुना क्योंकि आप नहीं चाते थे कि ऐसा काम करते हुए आपके परचाई भी आपको देखे पुरू मैं केवल अपना करतावे पूर्ण कर रहा हूँ मुझे रोकने का प्रयास मत करो मैं नहीं आपको रोकेगा आपका अंतरमन जिसने एक दस्यू को एक रक्षक बनने की सीखती वो इन दासो का बक्षक नहीं बन सकता मैं दस्यू के मुख्या हूं सज्जन सेंग अगर आनी का आदेश मानना है तो शस्त सामने है यह धर्म है अधर्म है जितना मैंने जाना है एक सेना पती का धर्म केवल आज्या का पालन करना है एक रप मैंने है करता क्या मैं महानंदरी का अदेश जो था रस्यूरानी से बात मैं करूंगा करूंगा झाल लिए जनो से लंग मिए만 है! सुनाओ कच, दिखाओ अब निकला, क्या तुम मुझे हसाने में सक्षम हो या नहीं? आप कितने अच्छे हो आप कितने अच्छे हो आप कितने प्यारे हो आप कितने अच्छे हो आप कितने प्यारे हो आप कितने अच्छे हो आप कितने प्यारे हो आप कितने सुन्दर हो डाज़बोट, अदबोट, अदबोट आप कतने अच्छे हो, आप कतने प्यारे हो, आप कतने सुन्दर हो, आप कतने सच्छे हो और एक हम है कि जो जूट पे जूट बोले ही जा रहें जब उड़ान कर दो कि अवे कि अवे कि अवे कि अवे है और प्रजी हुई ए एक अवे हा है खर गार गुवे हाई हाद बूट कितली सच्छाई से सच बोल दिया वार भी लगा और गाओ भी नहीं हुआ तुम तुम हमारे मनरंजन के लिए नियुक किया जाते हो आपको ऐसे हसते हुए पहली बार देख रहा हूं मात्यताओ आप कितने अच्छे हो आप कितने सच्छे हो मनुश्य स्वास्ते रहे उसके लिए दो बाते अवश्यक है कलिश्ट हसी का आना और शत्रू का जाना और उन दासों का क्या हुआ अब हमें उन दासों को ढूड़ना ही नहीं पड़ेगा मात्यताओ मैंने ऐसी योजना बनाई है कि वो सौयम हमारे पास चले आएंगे कि वो सौयम है कि वो सौयम है कर दो कर दो सज्जन सिंग दस्युराज और दस्युरानी के आदेश के विरुद जाकर तुमने अपरात किया है दोशी बाबा नहीं आपके आदेश का पालंग करने से इन्हें मैंने रोका था और इसा क्यों किया तुमने क्योंकि मैं जानना चाता हूँ कि उन दासों को क्यों मारना चाते कारण तुम हो पुरू क्योंकि तुम समझ नहीं पाए कि दस्यु संसार के नियम क्या है और कार्य शेली क्या दस्यु हैं हम हवा में कहां से प्रगट होते और कब लूट कर कहां चले जाते हैं कोई नहीं जानता और इसलिए आज तक सुरक्षित हैं क्योंकि किसी को हमारे निवास्थल के विशय में ग्यात नहीं किसी के पास हमारे कदमों के चिन नहीं और तुम्हें क्या लगा था पौरव राश्यु पहुंचने पर इनका स्वागत क्या जाता नहीं फिर से बंदी बनाकर वारस भेज़ दिया जाता और उससे पहले दस्यु लोग का मार जाना जाता फिर दस्यु के साथ क्या होदा तुम समझ सकते हो इन दासों के लिए मैं अपने दस्यु प्रजा के प्राण दाव पर नहीं लगा सकती दस्यु रानी हूँ मैं सारे दस्यु के रक्षा मेरा उत्तरदाइत्व है और अपने उत्तरदाइत्व के लिए मैं एक बार क्या सौ बार ऐसे दासों की हत्या का आदेश तुम की उचित का आपने बूल थी मेरी जो उन दासों को यहां लाया और सभी दस्यु के प्राण संकट में डाले बूल थी मेरी जो अपना ये काम अदूरा छोड़ दिया पर अब ये काम पूरा होगा मैं उन सभी दासों को पौरब राश्चा ले जाओंगा अकेले एक माह बीद गए और अभी तक मेरे पती के बारे में कुछ भी नहीं पता चला वो एक कलाकार है खिलोने बनाते हैं उनका नाम? चित्रवर्मा आपकी चिंता हमारी चिंता है अब जब तक आपके पती नहीं मिल जाते आप यहाँ राजमहल में रहेंगी वो दास यदी पतंग है तो उनका परिवार डोर डोर खीचो पतंग अपने आप आजाती है इने तुरंद वापिस भेज दो पर क्यूं? क्योंकि यदी उन दासों को ग्यात हुआ कि उनका परिवार महल में है तो वो कभी वापिस नहीं लोटेंगे और मोह में पढ़कर यहां आ भी गए तो महराज बमनी को सत्य का ग्यान हो जाएगा समझे तुम अपनी बुद्धी को ढील दो यह पेच मुझे लड़ाने दो और अब वो करो जो मैं कहता हूँ एक सरल खेल लगता है ना तुम्हें ऐसा पुरू इन्हें लेकर पौरव राष्ट जाना आत्मा हत्या है मानता हूँ परंतु जिसकी रक्षा की उसकी हत्या कैसे होने दो हत्या नहीं बलिदान है हम सब की सुरक्षा के लिए शमा चाता हूँ माराज मैं आप सब के सामने बड़ा हुआ हूँ परंतु आज तक आप में से किसी को भी संकट के बह से किसी के प्राण लेते वे नहीं देखा मैंने और बह किस बात से नहीं है वन में रहते हैं तो इस बात का डरकी कहीं कहीं साप न खाट ले या इस बात का कि कोई जंगली जनवर हमारा शिकार नखर बैटे तो क्या हम बन को ही जला देते हैं दस्यू हैं हम संकट हमारे साथ चलता है और साथ चलता है हमारा आत्मसम्मान इसलिए मैं पूरु से सहमत हुआ कि हमें इने नहीं मारना चाहिए मैं भी पुरू की साथ चाओंगी इन्हें पौरवराश्च छोड़ने बस लाची, मौन ये हमारे माता पिता ही नहीं दस्यू राजा और रानी भी है इनके आदेश के विरुद्ध जाकर इनका अपमान करोगी तुम नहीं भाई, ये मैं इनके सम्मान के लिए कर रही हूँ नहीं, ये सब तुम इस पुरू के कारण कह रही हो जो सदा कोई ना कोई समस्या खड़ी कर देता है या फिर ये कहूँ कि हर समस्या की जड़ है रोप जाओ सुमेर पुरू ने जो किया, वो ठीक किया पढ़ती आयू के साथ अपनों की सुरक्षा का भय बढ़ता जाता है संकट का सामना करने से कतराते हैं हम अब समया गया है कि उत्तरदाइत्व अगली पीड़ी को सौब दिया जाए सुमेर लाची और पुरू तुम तीनों को ये उत्तरदाइत्व दिया जाता है कि तुम उन दासों को उनके घर तक सुरक्षित छोड़ कर आओगे मेरे पुदा मन हूँ तेनिकर ठाफदन पौर वराज्य के भले के लिए इसकी कोख में पल रहे स्थल बोलेगी जिसे एक भारत का सुर बनना है उसके जनम पर पीडा का एक सुर नहीं निकलेगा वेरे मुकसरे पुदा मैं तुम शिशू नहीं स्वपन हो महारानी अंसुया का स्वपन और नियती ने तुम योधा चुना है और मैं ये सुने शिटका कि तुम अपनी नियती तक पहुचो केवल ये तीन इन्हें उन दासों को छोड़ने जाना है सज्जन सिंग आक्रमन करने नहीं जितनी संख्या बढ़ीगी उतनी समस्या भी चोरों के भाती जाना है और उसी प्रकार लौट कराना है मेरा मत है के हम पुरू को बाहन नहीं भेजना चाहिए प्रंतु बाबा तुना तुमने क्या कहा महरानी ने चोरों की भाती जाना है और चोरों की भाती आना है और तुम आवेश में अपना सयम को बैठते हो बाबा में तो अस सबले अभी कम है तो ये लो बुरू के साथ ऐसा वेवार तो बता दीजे उसे सत्य क्या है बता दीजे उसे कि वो हमारा पुत्र नहीं है बता दीजे उसे कि उसकी मा मर चुकी है प्रन्तु बाबा तुना तुमने क्या कहा मारानी ने चोरो की भाती जाना है और चोरो की भाती आना है और तुम आवेश में अपना सयम को बैठते हो बाबा में तो इस बात पर कोई विवाद नहीं होगा और ये निरने तुम्हारे बाबा का नहीं सेना पती सजन सिंग का है पुरू नहीं तो कौन जाएगा सजन सिंग अब समय आ गया है कि हस्ती अपने आपको सिद्ध करे तुम्हें विश्वाज है कि हस्ती अभ्यान संभाल पाएगा अवश्या दस्युराज मैं सिद्ध करूँ हूँ कि मैं योग्यो हूँ और सुमेर का साग बनने में सक्षम भी हूँ है ना सुमेर ठीका इस संकटकारी बुरू से तो कई श्रेष्ट हस्ती है ठीक है तुम तीनों इन्हें इनके घर तक सुरक्षित छोड़ कर आओगे हस्ती कोई आवाशक्ता नहीं वा जाने की आवशक्ता है मा जो कार्य पुरुने शुरू किया है मुझे उसे पूर्ण करना है मा पुरुने शुरू किया वो पूर्ण करेगा वो चाहे जाए तुम नहीं जाओगे बस मा ये मेरे लिए एक अफसर है अपनी योग्याता सिद्ध करने का हस्ती यदि योग्या हो तो अनेक अफसर आएंगे पौरव राष्ट वो चुनती नहीं जिसे लिया जाए परंतु मा इसे परंतु कुछ नहीं तुम क्यों नहीं समझ रहे वहां क्या है बस तुम नहीं जाओगे तुम्हारे पिताजी को आने दो मैं उनसे बकाओगो वो तुम्हे नहीं जाने देंगे परंतु मा मैं पौरव रश्टर जाओँ ये निर्ने पिताजी का ही है क्या? हाँ मा बंदियों के साथ पूरु जाकर वहां कोई बखेडा ना करे इसलिए पिताजी मुझे वहां भेज रहे हैं पूरु की जगे मा जल्दी से खीर खिलाईए इसे सुमेर के साथ वहां की योजना मरानी है इसे हाँ मा सुमेर मेरी परतीक्षा कर रहा होगा अभी रहने दो मैं सुमेर से मिलकर आता हूँ फिर आपके हाथों से खीर खाता हूँ चिंता कम करो मा हस्ती इससे भी ज्यादा मुश्किल का रहा कर चुका है चिंता कम अधिक मुश्किल बड़ा कनित करने लग गया हो परू हस्ती को पौरवराष्ट्र भेज कर तुम्हें अधिक खुशी मिलियोगी न नहीं मा मैं तो अकेले जाना चाहता था हस्ती को साथ ले जाने का मेरा कोई प्रयोजन नहीं था प्रयोजन प्रयोजन की योजन मा मेरा सब कुछ ले लेने की योजन क्या चाहिए तुम्हें सब चाहिए रुको ये लो मा रुको मा ये भी ये बंदियों को लाने के लिए कम है बोलो अब उनके जीवन को बचाने के लिए ये भी कम है रुको ये लो सब ले अब भी कम है अब ही कम है तो ये लो ये लो ये लो तो मेरे पास सिर्फ मेरा पुत्रास्ती है मिरे हस्ती को मुझसे दूर मत करो सब सही था सुखी था सहरल माग पर चलते चलते ना जाने का पुरू नाम का काटा पैर में चुबा और कहरा चला गया अब उस काटे के साथ चलते चलते गाव भी कल गया अब नहीं अब उसका होगा जड़ से उपए करना होगा तुम मेरे वास पृथा पृथा तुम अपने पुत्र के साथ इस तरह बात नहीं कर सकते और मेरे निर्णे का दड़ तुम पुरू को क्यों दे रही हो अस्ति को पौरो राष्ट भेजने का निर्णे मेरा था सारी खीर मिट्टी में मिल गई पर अभी थोड़ी सी बागी है हस्ति को देखा रहा थो पर अढ़ी है हस्ति को पर देखा रहा थेखा रहा थाज को रहा है मुशला शवलने नहीया नही बागलर भेखा कर दो मुशला अभी धूर को प्यूर प्ट्री उपार किसे पर उनन तो किसी अरो झाल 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 भाई पूरू? दस्यू राजी में रहते हुए ये बोल गई कि तुम पौरो सेनापती की पत्नी हो और पूरू के साथ ऐसा वेवार? पूरू राजकुमार है महराज बमनी का पुत्र है वो और हमारा उत्तरताईत्व है आरे राज नक्षे परबंदे और परिवार भावना उपर आप केवल राजे के उत्तरदाई नहीं हस्ती के भी हस्ती मेरा पुत्र है आपका पुत्र है हस्ती मेरा और आपका भावनेक उत्तरदाईत्व है पुरू तुम यहां क्या हुआ मा का आशिरवाद और मा के हाथ का बनाया हुआ मीठा कभी छोड़के नहीं जाते अरे मा के हाथ की खीर अरे पुरू तुम भी खाओ ना नहीं यह तुम्हारे हिस्से की है मेरे हिस्से का मुझे मिल चुका है बहुत ही स्वाधिष्ट है धन्यवाद पुरू तुमने मुझे स्वयम का सिद्ध करने का आफसर दिया तुम चाहते तो बाबा का विरोध भी कर सकते था पौरवराश्य जाने का हट भी कर सकते था लेकिन तुमने मौन रहकर मुझे अपने आपको सिद्ध करने का आफसर दिया अपना अपना भागय है अस्ती कहीं किसी के मौन रहने से किसी को अफसर मिल जाता है और कहीं किसी के मौन को तोड़ने से किसी का जीवन ही खिल जाता है सब सही था सहरल माप पर चलते चलते ना जाने कब पूरू नाफ का काटा पैर में चुबा और कहरा चला गया अच्छा पूरू मुझे सुमेट से मिलने जाना है तो मिया पक्रा, मैं मिलता हूँ अब तो मेरे पास, सिर्फ मेरा पुत्रा हस्ती है मेरे हस्ती को मुझसे दूर मत करो आर्या, याद है जब आप पहली बार हमें दस्यू राजर लेकर आये थे, मैंने आपसे क्या कहा था एक पत्ती के लक्ष के लिए इस पत्नी को अपना हर बलिधान स्वीकार है लेकिन इक पिता के बलिधान के कारण पुत्र का जीवन लक्ष भंगो यह इस माता को स्वीकार नहीं पिता का करतव्या है कि वो अपने पुत्र को जीवन का मार्व दिखाए पौरव नाम नहीं, अस्ती के गल्ती यह है कि वो आपका पुत्र है परंटु उसने तो अपने पता को नहीं चुना तो उसे दसी होने को दंड क्यों लोग सुखियों संपन्न होने के स्वपन देखते हैं और मेरा पुत्र मेरा पुत्र दस्यों सिनापती होने का मेरा पुत्र समंदुर की सेर को छोड़कर कुए की होड के स्वपन देख रहा है प्रिथा रक्त रक्त को पुकारता है और पहचानता भी है वो छण जल्द आएगा जब महराज बमनी और पुरू एक साथ होंगे और ये सच्चाई जब हस्ती को पता चलेगी तो हस्ती का छोटा स्वप्न भी बड़ा हो जाएगा और हस्ती को वो सब कुछ मिलेगा जिसके इक्षा रखता है वो या जिसके योग्या है वो और मुझे पूर्ण विश्वास है कि ये सब कुछ महराज बमनी अवश्य पूरा करेंगे परी कथा और जीवन में अंतर होता है परी कथा में राजकमार दो पंक्तियों में साथ समूंदर पार कर देता है और यहां सच ये है कि इस छेलम की लहरों को पार करना कठिन है यदि पौरव राश्ट्र पुरू का अपना बेटा माने ये इतना ही सरल है तो आपने उसे पौरव राश्ट्र जाने से क्यों रोका और यदि ये इतना ही सरल है तो बता दीजे उसे सत्य क्या है कि वो हमारा पुत्र नहीं है बता दीजे उसे कि उसकी मा मर चुकी है बता दीजे उसे कि इस मिट्टी के कुमहार आप है लेकिन मिट्टी कहीं और की है हाँ ये सच है कि वो मेरा पुत्र नहीं है परन्त ये भी सच है कि उसके योगी देख रेक में करता रहूँगा चाहे उसके लिए मुझे असांग कि त्याग क्यों ना करने पड़े पुरू भले ही हमारा पुत्र नहीं लेकिन उसकी ये सच्चाई आप किसी को नहीं बताएंगे ठीक है आरे है मैं पुरू का सत्य किसी को नहीं बताऊंगे परन्तु सत्य सामने आने का मार्क स्वयम ढूंडी लेता है और जिस दिन ये सत्य पुरू के सामने आएगा तब आप क्या करेंगे आ रहे हैं पुरू? पुरू? बता दीजे उसे कि वो हमारा पुत्र नहीं है बता दीजे उसे कि उसकी मा मर चुकी है मर चुकी प्रिजस है अथ्श्ड़ मा मर चुकी प्रिजस है लुकी मारो चुकी खार्वार प्रिणपश्वां लुकी प्रिणपश्शब्स अर्णपश्श सेरल मार्ग पर चलते चलते ना जाने का पुरू नाम का काटा पैर में चुबा और कहरा चला गया अब उसका होगा जड़ से उपए कर दो उसिन पहली बार मेरे बेटे की आँखों में आसु आए वो आसु नहीं पुरू के मन में उठते हुए प्रश्णों की बार थी कि क्या है उसका अस्थित्व? क्या है उसकी नियती? यदि वो मेरे स्वर समझ पाता तो मैं उसे बताती कि जिस धारा में वो अपने आसु छपा रहा है उसी धारा के किनारे उसका अस्थित्व उभरने वाला है कि उसका भाग्य मेरी धारा के पार दूर उस यवन योधा से जुड़ा है जो भारत का भाग्य विधाता बनने का सपना देख रहा है और अपने सपने को पूरा करने के लिए पहला कदम उठा चुका है जिसे दुनिया जीतनी हो उसे नमुम्किन को मुम्किन करना तो आता ही होगा ना मशवर्दी तुम्हारा साथ आना जरूरी है पुरू पौरव की चुनोती बहुत कठिन है परंतु सुमेर के साथ हस्ती भी तो है ना भीड भी साथ ही होती है पुरू परंतु बल भीड में नहीं, बल नायक में होता है परंतु बल नायक में होता है झाल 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 किंती कर ले समझ आ गया होगा मेसेडोनिया में इतनी इटे नहीं है जितने हमारे पास सिपाही है मैं तो ये गिन रहा था कि तुम सब के मगबरे बनाने में पत्थर कितने लगेंगे मौत के सामने खड़े होते हुए डर नहीं लगता बच्चे डरे हुए तो तुम हो शाथी सिया अगर बेखाफ होते तो शाथ फिलिप के किसी और जंग में मस्रूफ होने का फाइदा उठा कर मैसेडोनिया पर पीछे से हमला नहीं करते अगर जवाब मिलेगा पीठ पेवार का जवाब सीने पे देगा यह अलेक सेंड आप है जए अलेक सेंडर अलेक्सेंडर अलेक्सेंडर ! नाम सुन थे ही डर लगता है तुम लोग को डर लगाए नहीं ? मुझे मौफी दे दे हुजूर अलिक्सेंडर आपका नाम सुनते ही मैं डर गया खेल बहुत हुआ बच्चे इसके पहले के मैं तुम्हारी सासो का साय तुमसे छीन लू जाओ जाकर अपनी मा के दामन के साय में छिप जाओ मलीका मलीका शेदाद एलिक्सेंडर मुट्टी बर सिपाईयों के साथ थीसियन सेना के सामें जाओ खड़े हुए उनका बचकर लोटना नमुम्किन है जिससे दुनिया जीतनी हो उसे नमुम्किन को मुम्किन करना तो आता ही होगा ना मशवर्दी लो जाम पियो वक्त शेदादे एलिक्सेंडर के लिए दौ़ा करने का है और आप यह जाम पेश कर रही है जंग जीत कर राने वालों का जशन जाम उठा कर किया जाता है मशवर्दी और रही बात दुआ की वो मैं थ्रेशिन शाखे ले करूँगी क्योंकि वो नहीं जानता कि किस आग से खेल बैठा है आग से खेल रहे हो बच्चे हाथ जला बेठोंगे आग से वही खेलते हैं जने आग पर काबू करने का फन आता है अच्छा तो फिर देखते हैं कि तीरों की बॉचार को रोकने का फन तुम्हें आता है के नहीं और बॉच़े से तीरों की तुम्हें आता है मारतुम्हें आता है और शब भूस Umee कि ने कि कि ऊपर को पित उनस from a park कि कि उर भी लुट कि उर वग कि उर गार कि जर ख वी दो हु eligible कि उरे खार ठु 민주 कि लिए कि लिए गो बागना है एड़ा एड़ा! एड़ाओा एडना है एड़ा है एड़ाखाई! सबस्टेट एड़ा! एड़ाई! सुनो, सुनो, थीसियन से ना कभी भी शेहर पे हम ना कर सकती है, जाओ, भागो! मलिका, अब भी मिखफूस जगख चलिये! मौत च्छिपने से नहीं, सामना करने से दूर भागती है, बेवकुफ! और सामना कर रहा है, मेरा अलेक्जैंडर! तो हमारी लिए क्या हुकम है? जाकर अलेक्जैंडर के जश्न की तयारी करो! जाओ, चाहिए कुवफ रहा है! ठर्थमार के डी है, जाओ, डवी मिवखил रागश एलेक्जैंडर के ओेहा है, जाओ, प्लब भागता के रहाई नहीं, सामना की झालेक्जैंडर के रहा है. एलेक्जैंजैंडर के व unserत्यार्च प्याद। अबंगा करता है कि अबंगा बहुे कर्या कि अबंगा कि एक thank MELサ cksुई ल Teddy मिलें लिएतान कि अबंगा Kिउ चनिया वो लोग आ रहे हैं फरस्टियन, पैयार हो हुजूर, ये हजारों हैं, हम कुछ सो, क्या फटेह कर पाएंगे मैदान जंग में जाने से पहले अपने अंदर बस एक ख़फ को फतह किया जाता है, सिपोथियस अगर इस फॉच को देखकर तुम्हें लगता है कि समुंदर की लेरे तूफान बनकर तुम्हें मिटाने आ रही हैं तो ये सच है वगर आधा और बाकी का आधा सच ये है कि तुम वो फॉलादी चटान हो, जिससे ठकराकर बड़े से बड़ा तूफान बितितर बितर हो सकता है वहाँ उवड़़चे थाज भाएाँ वहाँ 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 शाफ फिलिप का यहाँ नहोना हमारे लिए एक मौका है यह थाबित कर देने का कि मेसेडोनिया के बेटों के रहते उस पर फत्ह पाना एक नामुम्किन खौब है यह जो फौज है वो बहुत धूल उडाती हुई आ रही है आओ इन्हें इसी धूल में मिला देते हैं लु़ आग यहाँ कि वू देते आगुब हुई टेते हैं यह रहते है में उत्हाँ कि जख धन्हाँ और रीननननने देना नेको तान घ्नल सेका क्जा़ पन्हाँ लु़ भार बहुत बहभाँ वादा भर बह़ाँ अएना जासो नौर मैंहां आई अॉब ठात! कर दो कर दो यफस्टियन! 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 हमार hen अ आया हुआ जाक हमार जाँ प्राफ बाल एक जाँ प्राफ जाँ जाँ पाल कर दो खाल को कि अगा हुआ जाँ। झार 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 झा कर दो!! के नचैंसे ने करने लिए आरौ परिप से करता है तो, प्यॉक्चा बढateur 괜찮ंहीं, गिलिद कोईए। और अर रॉक्षा हेड़र गार रापी जे कोईठाई युक्षा है distr acceso च ख। प्राई है थे 한तन पुदनी टे खूब प्रोड़स कहा क है Ho वक्चार ब descrição amplified वक्तर ब disposition वक्तर बっぱन् गायाई अजजज़ दोग झाल है, झाल है झाल है. अब कतले आम! माफी, रहम, अलिक्जान्डर, यही खौफ चाहिए मुझे हर उस सुवान पे जो मेरा नाम ले, हर उस चेहरे पे जिसकी आखो में मेरा अक्स हो. क्नुति किया क।ा लिरी हो आजकी हर आमर, अलिक्जान्र, देना मेरा नाम पेरे, हो जा कर दो ऊचाल, ता सम्ति किज़ नाम इस सुवास आमपड, यही रही जिना धम्सल Charac 아ayan मेरा टूए, हुआत, यही जा बोन ते।, इसieltता है डित यह मुझे हर उस स॥आट थाार्म, यह